पेपर लगबग यह मान के चलो यह जो है अब रिपीट होंगे यहां मतलब पहले आपने करते हैं वहीं क्यूशन है कुछ-कुछ नहीं क्यूशन जो एड होंगे वह आगे 12-12 में रिपीट होंगे तो इची याद रखना अब यहां से क्यूशन 24 में आएंगे जरूरूर जो स इतने सुनने होंगे हमेशा एक चीज या रखना अपने को क्या चीज चीज शिखाएगी यह उसी के भीहां पे लोग क्यूशन बनाते हैं हमेशा याद रखना तो कुछ ही नहीं के डारेक्ट फेक्टर निकालो दूसरी बात एक चीज सोचो कि जीरो का बाता है जब पांच इसको तोड़ते जाना जब तक इसके प्राइम फेक्टर नहीं आ जाए तो यहां पर यही काम करना है आपको प्राइम फेक्टर निकालना और अपने को पता है कि जो दस जीरो है सबसे पहले कहां से आएगा यहीं से आएगा पांच इंटू चार तो बाद में आएगा दस सबसे पहले जो छोटा यहां से आएगा तो यही तरीका हैस्टानैका आड़तों पांच इंटेहूं तू और अगे देखो 35 का 5 इंटू साथ डारेत प्राइम फेक्टर यही हो जाएगा 40 का देखो 55 12 इंटू तू करो quando को फिर प्राइम फेक्टर में करो तीन ठीक है 50 को देखो 5 something पांच इन्टू दार यह सबसे पहले यही काम करना है स्टाइप क्योश्टन ओंप हमें से याद रखना अब इसका एक तरीक शिकार हो जहां से समझना अब जो है जीरो डिसाइड करेगा अपना भाई किस से बनेगा अपने को पता है पांच इंटू दो से बनेगा दस जीरो इसी से आएगा तो अपने को यह काउंट करना है कि पांच के कितनी जो है मैक्सिमम वेलू है ठीक है और दो का कितना मैक्सिमम वेलू है अब एक ही यहा आलो बारा आ रहा है तो याद रखना कि साथ के साथ साथ ही मिलके जीरो बनाएंगे तो जो और एक्ष्टा रहेंगे वो कुछ ही काम के नहीं तो आप यहां से अपन काउंट कर लेते हैं पांच कितना है जो मिनिमम रहेगा वही अंसर आएगा ठीक है दोनों में से अब पहले आरा तेरा चोदा ठीक है चोदा आगे त्यान से समझते ना पांच आ रहे हैं चोदा अब जस बनाने के लिए इतने ही दो आने चाहिए तब ही बनेगा ठीक है तो दो कि गिंते कितनी बार आ रहा है एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आट नो दस तो यह दो आरा दस बार तो इसके सब एक सी बात है कि पांच इंटू दो से जो दस बनने वाले तो पांच कितने अपने पाद चोदा है दो पन दस ही है तो सब एक सी बात है चार जो पांच तो कोई काम के नहीं रहेंगे अपने को दस ही जो है जीरो मिलेंगे आंसर आ गया दस यही तरीका है इसका दोनों में जो minimum होगा वही answer होता है क्योंकि उतना ही चाहिए उससे 0 बनाने के लिए ठीक है आगे क्यूशन आएगा तो पहले मैं बता रहा हुआ पहले हुआ हुआ है इस टाइक है अब पहले में कर चुक है याद करो मैंने वहाँ पे एक तरीका तो मैंने शिखायत है इसमें यहाँ एक संक्या है जहाँ एक संक्या है यहाँ यह प्लस प्लस टू प्लस फाइप दो पांट दो साथ साथ एक आठ यह तीन का नहीं नहीं होना चाहिए तो यह नहीं ले सकता है यहां पर रख यहां पर डहों आभ यह ए अज और अगला क्या इसने हो पहले ले लिया तो दो को एक और फिर यह दो जाए इनको एड़ कर लो पांच यह साथ आट अब दियान से देखना अपन तीन कर विवाज इतानीयम जाता है तिनों जोड जोड के चोई-चोईश विवाज जाता है तो यह पूछला कों से विवाज नहीं यह तो है तीन से विवाज जी यह ठीक है तो यह तो पता लगए अपने को नो से देखो नो का विवाजिता नियम जो तीन से होता है वही होता है इसको अब नो से एक बाद देख लो डारेक्ट नो नम 81 81 के कितना बचा रुख जहां नो से नहीं जा रहा है यह देखो नो नम 81 साथ बचा ठतर आरा ठतर तो जाएगा नहीं तो यह आंसर तो आगे अपने यहीं पर तरीका तो यहां मिल गया था पर एक सोचो अब आठ से भाग आठ से बाग तो जा रहा है पुरा-पुरा 11 बार जा रहा ठीक है यह वी पता लगए अपने को दूसरी चीज देखना कि 37 से भाग देके देख लो 37 से नहीं बतार चोतर ठीक दो बार चोतर 14 ठीक है 14 सब्सक्राइब नहीं हो रहा है नो से तो यह मैथड यह है बस ध्यान से यह समझना यह चीज जो है में इंपोटेंट है इसके लागों जरूरी नहीं और कोई सिर्फ संग्या लेकि तुम कर सकते हो ज्यान से समझना इस तो यह तो यह पहले भी आपन जो क्यूशन किये थे या मैं मेहन मेटिड़ को में शिखा देता हूं आपो मालो ऑक्ससमाह ज carta जो तीन जो की तीन — यह c लखे अब आगे आपन क्या कर रहा है कि इसको आईसे कैसे जोड़ देंगे अ तेजान समयना है यह सु मैंने लिख दिया पहला ठीक बागे दिखो अब इसने x को बनाया पहला ठीक है फिर z को बनाया तो 10z प्लस 100y ठीक है आगे देखो y यह होगा 10x प्लस यह 100z ठीक है अब इनको सबको 8 कर दो सबको देखो 100x यह क्या हो 101 और यह 111 111x ऐसे करके ही सब आएंगे 111y आएगा ठीक है 111z ठीक है अब 111, ले लो x plus y plus z ठीक है अब जहां से देखो यह देखो जो पहला देखो अभी इसको में किसी संक्याइट करना है xy z से डिवाइड यह जब डिवाइड होगे तो पूरी-पूरी संक्याइड होगी ठीक है अब तीन से देखो एक दो तीन तीन का योग है तो इससे किस से विवाजित नहीं होगी नों से विवाजित नहीं होगी यह चीज याद रखना यह में चाहिए जो वेल्व पूर्ट मैंठड़ है इसमें तोड़ा बहुत हो जाए यह यह तो यह यह जो यह चाहरा है ठीक है अब अगला देखो जहां से समझा बहुत इजी क्यों से पहले प्रकार की प्राकति शंख्या तो पहले बाद नेच्छल नमबर है नेच्छल नमबर है तो 27 वहत नेगेटिव वेलू नहीं है यह बहुत इंपोर्टेंट है यह चोड़ी चीजे समझा प्रकाति शंख्य क्या है यह सारी चीजे प्रकाति शंख्या तो नहीं होगी नेच्रल नमबर है अब देखो एक जहां से देखना मैं कैसे उसको ऑप्षन की मतलब से करूंगा ध्यान से देखना जैसे पी में से मैं कुछ घठा रहा हूं जहां समझा पी में से मैंने 216 गठाया और जो क्यूं ख़र है क्यों में कुछ जोड़ने बाद में उस संख्या जो है उसके पी बराबर आ रही है तो सोचो इसका मतलब है क्यों से बड़ा है इतना थो पता लग लग गया जब burgिस के चो ऑट देखना सिर्ण इसको साहथ इसके कंपरेज़् कर रहा हूं पी में से मैंने 1216 गठा है आर में से मैं 1218 गठा रहा हूं तब जाके दोनों के वेल्यू बराबर आ रहे हैं इसका मतलब क्या हो पता लग गया आर जो है पीसे बढ़ा है तो यह भी घया अब आगे देखो इधर देखो इधर वही शेम चीज आर में से में कुछ गठा रहा हूं जब मैं जोड रहा हूं तब बराबर आ रहा है तो सब आइक सी बात है आर जो है ऐसे बड़ा हो गया काटो तो सबसे बड़ा क्या हो गया आंसर आर यह वेरी इंपर्टेंट क्यूशन लगा लेना यह रिपीट भी हो सकता हूं वापिस से इन चारों में प्राइम नमबर के साथ खेलता है और मैं फिर बतारहां चार से पांच क्यूशन मिनिमयम आपको प्राइम नमबर वाले मिलेंगे एक से लेकर सोत्व प्राइम नमबर याद कर लेना उनको और रटे होने चाहिए ठीक है अब जहाँ से दे देखाँ पांच अंको की कितनी अ चार और पांच के द्वारा ऐर्विन को बनाना अपने को एक दो, तीन, चार, पांच के द्वारा बिना अंको की पुनाविठी बनाए जा सकती है। अब देखो जी हां से समझना एक का, दो, का, तीन, का, चार, पांच पांच, गScott पहलेों क्या संख्या बन गई अब यह कैस तो विवाजित होगी एक से या फिर बारा एक सो तेइस मलब पैतालिस यह बारा जा तीन सो पैतालिस से पर अब ध्यान से समझे ना ठीक है अब यह चारह कैसे कितने संख्या बना सकते हैं अब मुझे बताओ इसको एड़ करो पांच या नो नो कितना उगया बारा बारा 12 12 14 15 अब आपने को पता है इसका योग आरह phones यह हमेशा तीन से विवाजित होगा अब दब तीन से विवाजित होगी तो यह कभी नमबर बने गा ही नहीं क्योंकि एक से एक से और खुद से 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 उसके लाव तीन से भी विवाजित हो रही है तो य यहीं पर जाके पहला ही चेप्टर में उसमें दिया हुआ है था आप देखो रिपीट हो गया क्यूशन मैंने करवाया था उस दिन बे और मैं बोला था देख लो यह क्यूशन आएंगे तो मैं फिर बारा रहा हुँ देखो अब यह क्यूशन रिपीट्रेड है अब यह क्यूशन आगे भी आएंगे ऐसे नहीं है तो मैंने इसका क्या बोला था एक तो वह है कि सब्सक्राइब कर लो कि अपने को पता है एक दो कर सकते हैं और एक में थोड़ों से बतारों मलब जब वैलू एक तो मैंने बताया डारेट बी और सी में से ही चूश करना ए डीव नहीं चूश करना पहले भी आगे तीन लोगों देखना तीन तेरा तरेपन तैस इकतीस ठीक ह माटलब तैसर नश्तर सकतने है वात फप्सक्राइब के आंसर तवियंग नियां से मालева को को दो वह हैं कि ऑन्कों की इसंख्या के शेंख्या यह कोई दो वह इसंख्या है तीन इत्र आंकों की हैं इस अब् 전ोर्माइन में दो बन मालев में 12 यह 12 कितना हो गया चाहिए पनाना चाहिए इससे एक पर यह नहीं को नमबर क्या लेना अब इतना पता लगए 101 आ रहा तो जश्ट अपने से इससे बड़ी लेनी यह नहीं अपने लेकर देख लो कितना बड़ा आरा उसे एक आईडिया लग जाता है ठीक है अब सोच वहीं स्टार्टिंग वाला तरीका उसे से करेंगे मैंने क्या बोला था देखो एक इक आए अंग तो जैसे मालों मैंने यह जो डौट है इसको माना एक्स अब जो दो अंगों की संक्या हो अभी देखोई इसको मैं लिख रहा हूँ तो इसको एक्स प्लस टैन इंटू वन ठीक है ध्यान समय यह वन यह है ठीक है फिर उसके बाद में देखो एक्स प्लस टैन इंटू फाइव ठीक है आगे देखो यह हो गया यह देखो एक्स इंटू टैन एक्स ठीक है जो यहां प्लस आएगा यहां पर यह टैने एक्स अब आगे देखो यह गया अब यह देखो एक प्लस टैन इंटू एक्स तो मैं लोग टैने एक्स हो जाएगा बराबर कितने के बराबर आदा चाहिए अब देखो एक्स टैने प्लस लुए प्लस चरो अब इनको जो अब इनको इनको शोल कर लो एक्स प्लस प्लस टैना गया अब उब यहां करवा रहा हुए इसलिए इसलिए इतना करने के पट्श आंसर आएगा एक सेट अब अभी आपको लग रहा है जो तर यह कुछ ही नहीं है हो डियेज करो कि तब देख चो लुग संदै उड़ी जो लो दो एक्स अनन एक्स तीन एक्स तेरा एक्स टेरा एक्स चोधा एक्स चोई evet । हुग Magnus अ ipod emails वाली जोड़ लो दस को बताता साथ साट शाट शाट और यह सो है प्लस ग्यारा एकस इधार गठा दो कितना बचा तेरा एकस बचा ठीक है अग्जामे आएंगा इंगे फिर विश्क्यूशन पूचा अग्याता वूच violins अब ये देखो अब ये चीज याद रखना मैं फिर बारा बता रहा हूं ये LCM का क्यूशन है फट से बनेगा आप कम से कम कितनी लंबाई नाप सकते हैं जहां दे समझो कम से कम कितनी लंबाई नाप सकते हो डारेट LCM का क्यूशन है तो 7.5 और 3.25 अपने इसमें सबसे बात है याद करो दसमला वाला NCM सिखाया गया है यह इसको देखो यह दसमला उठाओ इसको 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 आ जाएगा फिर याद करो मुझे चाहिए LCM ठीक है तो उपर वाले का अपन निकालते है LCM और इसका लिकालते हैं अपन SCF तो यह चीज़ पता होनी चाहिए अब देखो अब किसी से नहीं जा रहा है है कि कहा है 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 यह गल्टी रविज मिय सब्सेदेट रॉख जाओ तो कम से कम कित्ने नंबाए ना आप सकते हैं रुख जो रुख जो गलती गलती हो रहा था रही तो इधे देखो जान सकते हैं देखो यदि आपके पाद दो सीधी चाथ पंट पांच फूट और तीन पॉंट पच्चिस फूट की छड़े हैं ठीक है आप कम से कम कितनी लंबाई ना आप सकते हैं तो है सियप निकलेगा ना कि है लCenne निकलेगा ठीक है तो यह चीज याद रखना अड़का घहां से देखना हम कि इस men cf तो इसमें क्या करते हैं मीनिममँ से मीनिममँ चूज करते हैं ठीक है और जब लिश्ट पूमन मल्टिपल अब इन दोनों के लिश्ट कॉमन मल्टिपल निकालते हैं जिसे इसी का यह अगर आप जो है लिश्ट निकालोगे तो सो आएगा ना तो यह ज्यादा वेलू आ रही है ना अपने पूछ रहा कम से कम लंबाई तो सीफ निकालना तो यह चीज़ा सब्सक्राइब करना तो इसका पर पहले दस मला उठा लेंगे तो यहां पर सो आजाएगा अब दिखना से निकालना तो वही सेम चीज़ है एसीफ उपर वाले का निकलेगा पिछेतर का और तीन सो पत्चीश का ठीक है और एल सीएम जो है नीचे वाले के निकलेगा दस और सब्सक्राइब करे बिश्यपर यहां तो वृश्य जो है सब्सक्राइब कर दोनों लिवाजित कर सके तो क्या आएगा इसके इसके वाईगा तो यह आ जैगा जीरो पॉंट प्रशीlet तो यह यह answer है, अपना एक आगे, मालोक आपको नहीं आ रहा है तरीका था, ऐसे आप निकालने है तरीका मैंने बताया यह भी था, चाओ तो एक तरीका देखो, एक method क्या था? चलो यह वाला कर दो यह वाला तो देखो पांच पांच का अगर इसमें बाग दोगे 5.5 कितना बच्छा दो 25 फ़िर फ़िर 15 ठीक है और 5.5 पांच पंदरः ठीक है अब द्रेख़ो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा जो सेम सेम है जब उ भी विवजीत कर देख है तो 25 हो गया आपशीय तो दुश्य तरह निकाल रोगे तो उसी तरीक तो यह चीज़ याद रखना बस इसमें यह चीज़ समझ नहीं है क्यूशन है तो यह तोड़ा ध्यान से समझ जब कम से कम बोल रहा है तो यह चीज़ याद रखना अब देखो यह सुकेंस वाला क्यूशन अपना कर चुके अरे समझ में आ रहा है अगला देखो जहां से देखना अभी देखो चोधा मैं फिर बार बतारा हूं प्राइम नंबर इस वेरी वेरी इंपोटन्ट चोईस तीस और बद्रीस अब आगे दे कि परतेक संक्या में एक सरल गणेते संक्या दोरा अबाज्य संक्या के एक अनुकरम प्राप्त के जाता है ध्यांस इन से खुद नहीं बोल दिया है कि अबाज्य संक्या के एक अनुकरम प्राप्त हो रहा है तो निर्मे से कौन से अनुकरम की अगली संक्या और तो अबाज चीजो अब लेखा तो लोग 36 मारकी आ जाएंगे तो यह गलती है तो में बात ला कि अब आज यूपेसी ने यही क्यूशन देता तो इसका आंजर 36 भी हो सकता था ठीक है परन्तु याद हो यूपेसी ने बोल दिया है कि नहीं इसमें अभाजय संक्या के अनुकरम प्राप्त हो रहा वह आप फाइंड आउट करो अब ध्यांस देखना कैसे मिलेगा द्यांस देखना मैं इसलिए बारा बता रहो हो अब्थार लाँसे कितनी है बताओ चुछ संक्या सथरह ठीक है अठारा और बीस के बीच में कुन सी और है कि दीजैंट गुळंटीज के इंगर हाथ अगली अठीस sante i.e k eighti मैं अपने को मतलब जो निकालना है इसके बीच में तेहांu से देखना ए यहां पर क्या हुरा जहीर हो गया गुनीश म おगया सतटरारा म मतलब जस्ट जह अगली संकिय आएगी अगली जो संख्या आएगी 32 के बाद में जो अगली संख्या उससे जश्ट पहले अब आज ये संख्या कौन चीए इसी है जिसके बाद में जश्ट जो है वह आ रहे हैं ठीक है आंसर 38 अब फिर बारा बता रहा हूं देख लो यहीं तीन क्यूशन आगे प्राइम नंबर वाले अभी तब आच्छा क्यूशन हैं फिर बारा बता रहा हूं बहुत क्यूशन आएंगी इसको मैंने बनाना था कि स सब्सक्राइम नंबर परले पर समझेल वह बोल रहा है यह यह को बोला रहा है तो वह तो फिर दो रहो है कि प्राइम नंबर का में शंडा तुम क्या कर रहे हो 14-10 में 10 टेरा अठीज सतरा अच्छा पिर दिश में चैनगैण catast ये टइस में तो ना कि पहले दो जुड़ा फिर शे जुड़ा फिर दो जुड़ा पिर जुड़ा यह देखा यह कहा हो रहा है च्यार अब आगे केसे बोल सकते हैं तुम जोड़े फिर इसमें 31 में 31 में कितना जोड़े तो कितना 35 आएगा नहीं सर चे आ रहा है 32 में 6 जोड़ेंगे 30 में तरीका आप सोचो ना तुम बताओ ना यह यह दिखो जब लगता है जब सेम पैटर्न फोलो हो रहा हो च्यार प्लस दो यहां पे पैटर्न चेंज हो ग प्रवेसे हो रहा मुझे बताओ पैटर्न का फॉलो हो रहा हो बताओ 14 14 18 जोदा दो बीस फिर बीस में 4 उटा पिर शे जोटा गलत ड़ना कितना चाहिए पलद दो जुड़ना चाहिए नहीं लग लग रहा है पेटर्न लग रहा है उसमें बहुता तरीका मैंने बताए वह ह पैटर्न का मतलब होता है जो सेम स्केंस यहां फोलो करें पैटर्ण नहीं लग रहा है इसे कहीं मैंने बता है जब वह साफ साफ लिख रहा है उसमें तब थो चतिस आना चाहिए था तुम धूर पाटर्ण भी लगाऊ तब ठीक अब देखो आगले अब देखो यह क्यूशन प्रश्ट संक्याऊ को योग यहां से तो इनके अंग्व का यूउज कितना हो वह लगा दो फॉर्मूला दो प्योभाइव कर दो अबॉल्ष लगा दो 9 अङशने इसका अंको का यूज बोल रहा है शीक्ते पन्ने के संक्या एक से पाराम करते अंकित है और इस पुश्थिका से पन्ना फाल ले जाता ठीक भचेगे पन्नों पर अंकित पर शंक्या यूग 155 में है फटे फटे को कौण से संक्या अब जहां से देखना अब यहां पर जैसे मा मालों कि 30 तक यूज किया है ठीक है 30 तक यूज करोगे तो यह कितने संख्या होगी टोटल 20 होगी संख्या अब दो 20 में अब देखो एक तरीका क्या होता जहां से समझ रहा है एक से लेके मैं 30 तक निकाल लो योग अब यह बोला कि इसमें से एक पंद्रा अठाट है तो यह टोटल जो है 210 आरा जब अपन कितने पश्टों के यूज करें 20 तक के अपने यूज करें अब यह बोला कि इसमें से एक पंद्रा अठाट लिया गया ठीक है एक सो पिचाण में तो अब देखो कहां पर योग है अब देखो जैसे में 20 तक निकाला मैं गुन्नीश का भी निकालोंगा गुन्नीश इंटू 20 तो आराम से अंसरा जागा अपना दो इन्टू 10 ठीक है 10 कितना एक सो नब आगे आंसर यही तरीका है ठीक है वही करना पड़ेगा आपको सोचना पड़ेगा जो कल पेटरन बताया तो वही है बस उसे चोड़ा सा एक स्टेप इसको आगे ले गया क्यूशन को ठीक है अब देखो एक तरीका तो यह है दूसा तरीका देखो जहां से समझा पन मेरा मा के मालुब में मैं तो यह सइम पेटर्ण में रहोगा तो कभी कंसर नहीं है रहा है अब आजा हो देखो क्यूशन कल भी मैं करवाया था देखो आगे भी आया दोजाव 23 में भी आया यही क्यूशन अब यह क्यूशन गलत नहीं होने चाहिए अभी बार बार रिपीट हो रहे हैं तो मैंने इनकर तरीका शिखा दिया हूँ अब जहां से देखो सबसे पहले क्या करना है गिनो एक दो तीन च्यार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चोदा पंदरा सोला सत्रा ठारा गुनिश बीस बीस का करो एक्टर कितना अगर पांच इंटु चार तो मैंने क्या बोला पहले चाहँ तो चाहर का ग्रूप बना लो या पांच का बूलो इन दोनों में से बना रहा हूं ठीक है तो पहला गुरूप मेरे को यह मिल गया अब अगला गुरूप मेरे को मिला है जांस देखना डैस बी डैस ठीक है बी अब इसको देखते हो तो मेरे को ऐसा लग रहा है यहां पे भी आना चाहिए यह आना चाहिए पर तो अपने को ऐसा कहीं पे भी न यहां तक आपन चलेगी, डी शी टक चलेगी ने ऎहां था चलेगी डी सी When d e कुछ दो तो गल्ती कर दिए और ऑसी ग्रीजर के जालने क्वर्वा चैसर हरे यहां पर यहां गल्टी होग ना यहां पर यहां पर यहां यहां पर यह lileta. अब देख थोड़े यही तेज ध्यान रखना बनेगा कुछ नियाई पेट्रा ना ठीक है ठीक ध्यान देखो A B A B A G Rूप ठीक है यागला देखो B ने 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 डोट आएगा ना ठीक है अभी देखो डोट मलब यह चार गरू गया ठीक है बी डोट भी अभी चार तक गया आगे देखो C B डोट डी डी तक ही जाएगा आगे देखो C D C D ठीक है यह गया अभी देखो आखरी बनेगा E D डोट डी अब देखो जहां से देखना अब यहां से अपने को एक चीज पता लग रहे है A B A B C D C D तो बनना चाहिए इसी पेट्रन में तो सबाइसी बात देखो E D तो यह क्या बन जाएगा E D तो आकरे में यह कहां प्यारा तो यह तो गया ऑप्शन ठीक है तो यह तो भर गया अपना आगे देखो अब इसमें इसमें क्या हो रहा है यहां देखो यहां पर यहां पर यहां पर अपने पास क्या पॉसिबिलेटी है अब देखो इसमें आ AB AB जैसे अपने सोचे कि AB AB ले ले ठीक है मैं मालो इसको में A ले रहा हूं फिर इसको मुझे AB लेना पड़ेगा ठीक है यहां तो यह पता लगया कि आखरे में एहां पर में ले सकता हूं सी ले सकता हूं चीज दो हमारा पर इन दोनों में परução कि अपने ही सचना पड़ेगा अब यहां पर जो चलय सकता है उस घ्लट हो जाएगा जान समझना है क्कें दो जो similar है कहीं पर भी पास में नहीं आ रहा है मैं अगर मैं C ले सकता हूं तो वो possibility बन जाएगी ठीक है तो C किस में आ रहा है यह गया यह गया ठीक है अब यह रिदर देखो यहां पर मैं A ले लूँ ठीक है और मैं यहां पर C ले लिया तो A B और C B ठीक है तो यह वाला pattern फ आगे देखो जो लास्ट वाला है उसी को यहां पर उतार रहा है ठीक है यहां पर यहां पर यही कर रहा है C B को उतारा आगे देखो C B और फिर यहां पर इसको चेंज कर दिया यहां पे पाउच वाला लेकर देखते हैं उससे कुछ ए ठीक है एक यह बना यहां तक गया बी डॉट बी टीन हो गया सी भी ठीक है यह बन गया पांच हो गया ठीक है अगला देखो डी एक चीज द्यान से देखना यहां पर कुछ ना कुछ कोमन मिलेगा अपने को द्यान से देखना यह देखो यहां पर यहां पकड़ो अपने को यहां पर देखो गतिति सर्फिन का प्रेंटर्ट फोलो हो रहा इंधिति अधिती भार मिल्गा इधर पुछ सी मिलेगा फिर पी मिलेगा फिर ए मिले ल म्रूंचवह पर पिर देखना इस मिडल वाले को सुछ cumulative बाले के कि ए जिकल तो इसका जो अलटा यहां पर हो भी ठीक है तो यहां पर व लोया पकड़ो अर्सके ज़श्ट नोठा हो रहा है ठीका अब यहाँ आ जाओ सेडी तो यहाँ पे देखो सेडी यहाँ पे viruses हो आ रहा है आ describe तो मैं फिर बार बता रहा हूं वही जाना यह चार फांस के चार करने लग रहा है तो पांस का लगाया अब देखो फांस का लग गया यह बीच वाला पखड़ो बीच वाल देखो A.B. इसको बीच वाल भगड़ो B.C.C.B. बीच बीच को पखड़ो C.D.D.C. तो याद रखना मैं फिर बता रहा हूं यही तरीका इसका करने का क्यूशन हो गलत बत करने आप देखो मैंने बोला था ना इस टाइप के क्यूशन और आपकी बार भी आएंगे चार से पांच क्यूशन मान के चलो वेरी वेरी इंपोर्टेंट लगा लो कि यह क्यूशन मैं बता रहा हूं गलत नहीं होने चाहिए एडिशन में ले रहा है पलस में ले रहा है कहीं से भी लो कोई दिखत हैं अब देखो माना कि ए तीरी बीसी चार अंकों की संक्या है जहां परते एक वन जो तीन से बड़े बिन अंकों दर्श्राता है तो मुझे ओटोमेटिक क्या लेना च्यार पांच चैसाथ आठ नो इन्हीं में से मुझे लेना पड़ेगा अब यह क्या चीज है लिखके जाया करो यहीं पर इनका जो संक्याओ का योग है दे दिया है अपने को डी टू एप यह ओटोमेटिक अपने को दे दिया है 15902 तो ए और डी के मानों के बीच का अंतर क्या होगा ए और डी के मानों के बीच में अंतर पूच है अपने होगा सीधी सिंपल सी बात अब जहां से देखना है पहली बात जो भी आप वेलू लोग हो यह इन्हीं में से लोग है ठीक है कंडिशन तो सी है बारा कब आ सकता है मालो एक कंडिशन क्या है जब मैं आ साथ आएगा तब ही आएगा इसका मतलब यहां हम यह केस नहीं ले पाएंगे हम ले पाएंगे आट और चार वाला है तो ओटोमेटिक जो है बी का वेलू कितना हो गया साथ अब देखना यहां पर सी और एप की वेलू इंटरचेंज हो सकती है पर अपने को पूची नेरा टिका है तो इनके ज्यादा टेंज समत लो ठीक है इंके ज्यादा मत सोचो कि ज्यादा अपने पर यहां पर इतना ही चाहिए अब आगे देखो दस असी लागी एक तीन एक चार तो एक वेलू उट्रमेटिक कितना हो जाएगा पांच पांच यूज कर लिया आठ यूज कर अपने पास साथ भी यूज कर लिया अब देखो ना चाहो तो कुछ करने की जरूत है नहीं बचे अपने पास दो अंक और इन दोनों अंकों के बीच में अंतर पूछ रहा च्या नो के बीच में अंतर कितना हो तीन आंसर फट्स फिर भी तर लेते हैं आगे तो यही है तरी अब यहीं होने चाहिए मैं फिर वारा बता रहा हूं बहुत इजी है बस यह कि प्रैक्टिस नहीं करते हैं अपने तोड़ा अपने को हाड़ लगते हैं क्यों सब्सक्राइब अब ज्यान से देखा अब अब अधिको यही होता है जिस साल में फेल हुआ था मैं एक क्यूशन से फेल हुआ था मैं अगर में क्यूशन कर लेता है एक और आएगा अभी आगे तो मैं पास हो जाता है अब मेरी गलती क्या थी मैंने दोजार गुनिश में दे दिया था एक क्यूशन ऐसा अब यही मैं फिर बता यूपीशे पेपर इसलिए करने चाहिए अब दोजार गुनिश में दिया अगले साल पांथ दे दिया और अगले साल पांथ देता ही जा रहा आए रहे डाटा सपेसेंश के एक दिया इधार इधर भी पांथ देदी यह होता है पी आएक्यों का देखने का फायदा नहीं देखोगे पर आपको पेपर का आइडिया यही घ्लती है ठीक अब दियां से देखने डाटा से पिसेंशी तो पहले मैं फिर बार बता रहा हूं सो परसंटेज आंसर वह हो सकता है यस में भी आए यह नो में भी आए जब भी क्यूशन पूछ रहा हो क्या आप इसका जान सकते हो यह नहीं जान सकते हो पस्सीद्ध सी भात ध्यान से देखना बहुत अच्छा क्यूशन है मैं फिर दाटर से पांच से क्यूशन फिर आएंगे पांच से ज़्यादा भी आ सकता है ठीक है दो कातन है एक्याओन परिष्टों के कुछ तक में किसी भी परिष्ट पर दो से अधिक रेखा चित्र नहीं है अब ध्यान स समझना एक्याओन पेज की कोई है कोई बुक है द्यान देखना और एक उस्तों में किसी भी परिष्ट पर दो से अधिक रेखा चित्र नहीं है तो इसका मतलब है मैक्सिमम बेलू जो है मैक्सिमम मैक्सिमम कितना आ गया दो और अपने को मिनीमम जीरो भी हो सकता है और एक भी हो सकता है क्योंकि अपने को मिनीमम के बारे में नहीं बोला इसने मैक्सिमम बोला याद रखो यह चीज तो देखो पॉसिबलेटी लेकर चलो तीन केस बन रहे हैं यहाँ पर एक सो दो हो गए जब मैने एक माना तो एक क्यावन होई ठीक है एक मैने माला जीरो है दो से अब सोच इतनी वेल्यू रेंज कर रहे हैं आदो में एक हो गया दो हो गया कोई में जीरो हो गया तो बहुत सारी केस पॉसेबिलेटी बन रहे है यहां से आपन परसं क्या बोला है क्या इस पुश्टक में 100 से अधिक रेका चित्र है आपन कुछ भी नहीं बोल सकते कुछ भी नहीं बोल सकते तो पहला इस्टेटमेंट तो परियापत नहीं आड़ यह तो नहीं है क्योंकि इसमें बहुत सारी पुश्ट जीरो भी आ सकता है एक से दो भी आ सकता है क्यान भी आ सकता है कुछ भी आ सकता है आगे बढ़ो अब देखो अगली कंडिशन इस ने है की सट गया अब कम से यह मैक्सिममँ दो है एक सो दों तो आ सकता है च bargaining नहीं बोल सकता कि एक सो से ज़्यादा चित्र है नौ मैं इसका मतलब एस टूबी ख़तन उतर देने के लिए प्रियाब्त नहीं है और आम दोनों को मिला के भी आंसर नहीं दे सकते कैंसें माले कम से कम Richard है कम से कम मैक्सिमम है अपने पास 2 मेक्सिमम 2 हो सकता जया भी यह जब कम से कम कंदोह कम से कम दो बोल देता तब ही रही इसका 102 एक ऑंसर आता बहुआ है anche सब्सक्राइब किंभ पर कुछी जरूत नहीं है अलग से बुक पढ़ने के कुछ भी जरूत नहीं है प्रतिक प्रश्पर कम से कम एक रिखा चितर मुझे बताओ तुम्हारे पास कितने पेज है उसका बारे में जब आइडिया ही नहीं है तो तुम कैसे निकाल पाओगे तो अब मैंने नहीं मैंने दो पॉसिबिलिटी बन रहे हैं जाएगी एक तो एक सो दो आ सकता है मिनिमम है फिप्टीवन आ सकता है तो यह इस से लेके इस तक वेरी करेगा यहां पर बहुत सारी केस बनने तो दोनों भी मिलके खतन उत्तर का प्रयाप देने को लिए प्रयाप्त नहीं है अब देखो प्रयाप्त है तो आंसर आ रहा है किया इस कुछाए लृओं से बिरुफ सकते हैं बता सकते हैं ऑन्यांसर ठाकते यह अजब नहीं ुजच ध भी जूने हैं इतों प्रेक्टिस कर लो पॉन्ट तो यहीं आंगे यहीं पास करेंगे मैं फिर बार्वा बता रहे हूं डाटा सबक्राइंसी हो गया वी शीडी वाले क्यूशन हो गया रिये टिक है रिलेसिनशिप आटा है कलेंडर वाले जून आहीं हर्भार अब है जब मैं एक्जाम दिया था तो मैंने केसे लगाए नो आट सतरह सतरह को डिवाइड़ करो तो आट पॉइंट पांच आ रहा था अच्छा इसमें पॉइंट थिरी जोड दिया ठीक है इदा देखो आठ साथ पंद्रह फंद्रह दोग से भाग दिया साथ पॉइंट कितना है पांच आय मेतल से मत करो अब मैंने याद करो मैंने के लिगेशन मेतल सिखाया था आपको पहले भी एक क्यूशन करवाया था ठीक है लड़के वो लड़के आ हैं अंग्रेजी में मादे प्राप्तांग है 9 और 8 ठीक ध्यान समझ रहा है इसके 9 और 8 है इनके एवरेज कितना आ रहा है 8.8 इसमें से गठाओ ये तो ये कितना आएगा 0.2 इसमें से गठाओ गए तो 0.8 इनका रेशियो जो है सेम आएगा तो ये 4 अनुपात एक रेशियो आ रहा है ठीक है वही सेम चीज पूछ रहा है अपने को इसमे 8 7 यहाँ पे जो है क्या वेलू आनी चाहिए ठीक है जो इनका रेशियो जो है 4.1 बन जाए ठीक है यही सेम तरीका है इस क्यूशन को सोल्ड करने का अब ध्यान से देखना है अब यहाँ पे 4 अनुपात एक है ठीक है तो देखो ध्यान से समझना इसमें से हम कुछ गठा रहे है तब यह आता ना देखो जैसे मालो 8 में से 8.8 में से 8 आगे देखो मैं अगला करूंगा जब 8 माइनस देखो इनके जैसे मालो कि यह जो रेशिया तो चार अनुपात एक आया था तो वेसे मैं इसको कर रहा हूं ठीक है आट माइनस एक करोगे ने च chicks 8 मैंस एक करोगे तब जो है एक आ रहा है ठीक है अब इसको गुणा कर दो 7 मैंनस एक बढाबर यहां पही गए 48 32 हो जाएगा 32 मैंनस चार एक हो गज्या ठीक है अभी देखो चार उदर गया तो पलत के चैप थीन एक्स बच जाएगा और बतीज में से शाथ गया बतीज में साथ गया तो कितना बचा पत्चीस पत्चीस में एक्स का भाग दो फचेस में तीन का एह नहीं है तीन सत्य एक्षी स्टेन तीन अटे चैसा वहार वह रौपर एक मिनिट की प्रब्राइब करना है पड़ेगा नो आठ अर्ड यह अपने यह आगया था इधर पॉइंट एट आया इधर पॉइंट टू आया तो यह पॉइंट पॉइंट केंचल आउट चार अनुपात एक आगया था ठीक है ज्यान से समझें यह अपने को ओसत आया है कि उसमें से इनके जो एवरेज है उनके अनुसार अब ठीक है इसी कोई ही जो है इसी कोई ही इसी के आधार पर इसको गुणा करो आठ इंटू अब देखो ए बराबर जो है चाओ तो इसके रेशियो को डारेट मॉन्टिप्लाइ भी कर दो उससे भी आ जाएगा आठ को आठ को चार से गुणा करोगे ना इस लेखो आठ देखो इस अब तो अंग्रेजी में प्राप्तां माद्धे इनको अपने को दिये अब ध्यान समयना जैसे बच्चों की संक्या कि अको निकालते थे दस बच्यों का माद्य प्राव्तांग देया द्यान समझता है तो माद्य प्राव्तांग से अपन जो बच्चों की संक्या होती है उसको गोणा करते हैं ठीक है अब यहाँ पर वही सेंज करने पढ़ेगे नाइ ने ठीक है फिर लड़कें उनका है आठ भी दोनों बच्चों की प्लस 7B और यहां पे A प्लस B बराबर यह X है ठीक है अब जहां से देखना यहां से जो यह निकल के आया है यह A और B के बीच में रेशियो निकल के आया है ठीक है तो A और B के बीच में रेशियो आया है 4.1 ठीक है तो A बराबर जो है 4B आप रख सकते हो तो ये दोनों जो equation में 4B रखो ठीक है अब जहां से मालोग यहां रख लो अपने को यहां चाहिए ने बेलो ठीक है तो यहां आ जाएगा A की जग़े रखो 4B A की जग़े 4B रखा तो यह कितना होगा 32B प्लस 7B और यहां पे 4B रखा ठीक है तो यह B होगा X C वेलोग तो चाहिए अपने को 32 गुन 40 B होगा यह 5B होगा B से B कैंसल आट और 5 को भाग दो 5, 7, 35 ठीक है कितना बज़ा 4, 5, 8, 4, 7.8 आंसर आगे ठीक है तो यह तो यह तरीका है पर रुख जाओ इस वाले जो तरीके से हैं इस वाले तरीके से भी आएगा आंसर कुछ तो गल्ती कर रहे है रुख जाओ 4 अनपात एका है न ठीक है तो यह तरीका समझ में आगे हैं न एक तो तरीका यह सवाला है इसको मान के अपने कर सकते हैं ठूको जो मैं यह सिखाना चारो यह ज़्यादा इंपोर्टेंट है इससे फट्षे आंसर आए मतलब इतना ज़्यादा केल्कुलेशन करनी ज़रूत नहीं तोड़ा ध्यान से समझे न 14 अनपात वो एक आएगा 14 अनपात एक देखो जब यह निकाल ले 9,8 यह 8.8 आया और यह अपना जया है 4 अनपात एक आया था ठीक है यह आया तो यह अपने को बच्चों की संख्या दिखा रहा है यह बोईस की संख्या हो गई और यह गल्स की संख्या हो गई डारेट यहाँ पर पूट करो 8 इंटू 4 प्लस साथ इंटू वन ठीक है आठ चार पांच आठ शोक बत्टीस बत्तीस इक साथ पांच आगया देखो गुन्चालीस बटा पांच आगया साथ पुंट टीक वह मुला न कि डारेट इस से होगा और चालर आएगा तो दो यहां देखो यह अपने पास नट पर न चार बोट ना नबर आए लड़कों कि इतना है प्लिए निख करते हैं तो यह इसे निकाल आ किम से बारे बता रहा हूं ना जब मैं इस एक्जाम में कर रहा था अब अकिद बता रहा हूं 2020 वाले उस टाइम कि में देखो मेरे बासर्ट परदा नंबर आया थे ना अब एक तो यह क्यूशन था जो मैं बहुत पीछा किया इसका बहुत मुझे इसा लगा क्यूशन ही गलत बना दिया अब देखना क्यों मुझे इसा लगा अब ध्यान से समझ नहीं क्यूशन यह आप लोग इसे बन गये अब मैंने तुम लोगों शिखाया था तुम लोग फिर भी अभी गलतिया कर रहे हो यहां देखना एक परिवार की दो पीडिया दो जनरेशन बनाओ सबसे पहला क्यूशन जैसा बोलता जारा वेसा करो अपना दिमाग मत चला रिजिंग में फिर में बार बतारो अपना दि है चाहसा देश से पी क्यू आर एस्टी यू में तीन पूरे से तीन मेल आए तो अपने ओटोमेटिक तीन मेल पता लगए तीन फीमेल पता चल लगए ठीक है आगे देखां उन्हें में दो विवाई जोड़े है और दो आई विवाई सहोधर है सहोधर मतलब दो भाई बहन सीथा सीमपल सा पता लगऄ रहा है अब आगे बढ़ो ठीक है र्थो अर की सास है तो और यहां पे होगी ठीक है पी जो है यू की पुतरी है पी का यहां हो गया ठीक है यू की ठीक है यह प्रस हो गया ठीक है यहां पर सकसा है अब आप यहां से देखें आर जो है दो आ जो है यू की पति है और जो है यूका पती और जो है यूका पति है घलत है जुप नहीं आई वी से पाउसी है अहां रख ज़ो ऑपनि यह कैसे गंफर्म कर लिके नहीं ही अप अब मुझे बता आप लोग बताओ गलती है कियो नहीं आंसर आया कि बताओं कोई को सब्सक्राइब पोसिबिलिटी है और क्या गलती किया अप उन्हें पिर बतायेगा नहीं पकड़ पारे तुम अब यही तो में बात है नहीं पकड़ पारे एक्जाम में यहीं तो नहीं पकड़ पारे एक्जाम में तरीका है नहीं और बताओ शब्से में जो इस चीज में सबसे वेरी वेरी इंप्रोटेंट जो जन्रेशन आप उन्हें तीन जन्रेशन बना रहे थे समझे सबसे बड़ी गलती यही है कभी आंसर नहीं आए इससे यही तो मैं फिर बारा बता रहा हूं जो एक्जाम में जो बोल रहा है क्यूशन को पढ़ना सीको दो ही जन्रेशन बनाओ ज्यादा सोचो ही मत ठीक है सबैसी बात है अब यहां पे भी हो सकता है यहां पे हो सक लोग इने बना लिया ऐसे कर यह बीने फ्लस बाना यह मैने समाण यहां नहीं हुआ इदर मैंने दोनों इसको ही ले लिए जब भी विवाइत यूगल को ऐसे दिखाते हैं अपूं ठीक है अरि यह बोल देए कि से अदर भाई है ना तो इसमें इक पॉजिटी होगा एक नि यू जो है p की पुत्री है you जो है p की पुत्री है ठीक है f can say user 5 अब यह उसकती में इसके यू पुत्री होगी यह При über or reminding फूर्म हो गया पर यह पदा नहीं चला पी क्या है ठीक है तो इधर अपने साट में बनाबे देख लेकिने यूज़ not क्वित्रिय यह यहां पता है अब अपना Pasin लग यहां पे अब दो कुछ जो है आर की सास है क्यूं क्यूं आर की सास होगी तो आरकी क्यूं यहां गया और क्यूं जो है तो यहां पर आप पट से आilleurs ऐगा अब अ चान से लेखे लेट करें टी आइवी वाहईज़ है गए कि आगी देखो आगे एक पुरू से इसे बचा अब बताओ आया नहीं आया आउसर में इस सबसे पतनी हाँ एकडम सभी परसंटेज आंसर आ गया है अरे नहीं तो मिर्ट है आप मुझे बताओ यह होता है मैं फिर बता रहा हूं क्यूस्टन पढ़ना सीख लो यूपियस से यह फिर लगेगा क्यूस्टन गलत बनाएं जैसे मुझे लग रहा था भाई मुझे एक्जाम में बिलीव नहीं हुआ था इसकी उसन को लेकर और बहुत सारी कोचिंग वाले बोल लेते हैं इसको दो आंसर आएगा यह है प्लाना डिखाना सापसा सीधा सा दीख रहा है किलिय दो और प्लानी यहित पकड़ता है यही तो है यूपीस से ठीक है आगे बढ़ बढ़ और यहीत्ता है यूपिस आपके रिजीड मायन्स से चेंज करना चाहता है आप पुर्हानी विचारादारे ड़े कि चल तो ठीक है जerme अब अब द्यान से समझ ना मालों कि मुझे 12 जनौरी को प्रवेयर बोल दिया तो मैं 12 जनौरी को रही है ठीक है मैं आअब 11 spring 느 था थ्यान हो संद्रेंग एग-छ य। क्या होगा संड़े होगा कि अगला फिर ऐसे करके क्या समझना यह क्यों जरूर निकाला जरूरी से बाद गुनिस बीशे किस दीश चोईस तीश पचीस यहां पे 26 को संड़े होगा आप देको यहां आखरी विए चबीस 27 बना लो 28 39 30 और इंगर 30 तो एक फर्वरी को जो है सटर्डे होगा अब यह आगे फोलो करो अपने को जुलाई तक जाना ना अब जुलाई तक जाओ कोई दिक्कत नहीं अब जाएंगे अपने द्यांस देखना पहले एक लीप यह चाहिए रखना कि एक दिन का और टिन यहोच आए यह जून में तीस होता है जुलाई में 31 होता है चाहो तो यहीं ताई चाल लो जुल्ल मैसinta की निकाल लो इसमाई कितना धर ऐ टीक यहां पर कितना है यहां पर कितना दो आया यहां पर कितना रिया यहां पर तीन यह यहां जो मई का जो वी को फोलो करेगा अब ध्यान से समझ रहा फरवरी का में फरवरी को क्या आया था एक फरवरी को अपने पास क्या दिन आया था तो इसका महलंब 5 दिन भचे तो पात दिन मैंंहें के 5 दिन लिखो 1288 ठिक है है और यहां परकिना यह 27 टारी लिख लो यहां पर 26 दाइक discussions किया अधिर मुखकає है तो अपने इततते निकालो 15 जुलाय का निकालना दो टेसे ने से काउंक करना तो बूट निकालो 15 बाइद था एसका मतलब यह तो नहीं लगए यह लेगो चलना पड़ेगा फूट तो गलति नहीं था हो गया है करें गुणंतिस लेके चलेंगे त्यान सेकना यहां पर ओड़े कितना हो जाएका अरे गलती कर रहे था जीरो ओड़े आएगा यह पकड़ा करो थीन दो पांच पांथ नाट यह आट अड़ दो दस तीन यह गलती देखो यह पकड़ा करो मां फिर बारा बतारो तो यह मंड़ मंडे आएगा एक तारीक को यहां मंडे मंडे आएगा तो एक जुलाय को आएगा ट्यूजडे ट्यूजडे आएगा तो सभाएक सी बात है यहां पे पंदरा तारीक को क्या आजाएगा पंदरा तारीक को Tuesday आएगा Tuesday आएगा जब उस condition में जब ओ ले रहे हैं अब जब यहाँ पे एक ले लेंगे गुणंती तारीक लेंगे एक आएगा 8 दे 3, 4, 4, 2, 6, 6, 3, 9 9, 2, 11 11 तो 7, 4 दिन 4 दिन आएगा तो यहाँ पे Saturday, Sunday, Monday, Tuesday Tuesday तूजडे होगा तो इस तारीक मेनजच दे जो है उस तारीक होगा एक जुलाई को वेनच दे होगा जब ले पिया ले रहे हैं तो एक जुलाई को वेनच डे होगा ठीक है एक को वेनच दे होगा तो 7 को क्या होगा तो यहां पर रभीवार है रभीवार है रुख जाओ एको नहीं है तो चोदा को क्या हो गया तो चोदा को क्या हो गया मंड़े तो बारा को क्या हो गया संडे हो गया आगे आंसर को हम बारा जुलाए को रभीर तो क्या रहे तो हम अफैर जब अपन ले रहे थे तो वा रहा था बुद्वार आ रहा था ला वन्द्वार मंड़े तो यह गया अधीं वर determined बुद्वार जब ऐसे ले रहा था था तो यह भी गया बारज़वा नहीं एक वेशन नहीं क्या बात को रवियार तो आया है तेकंगी यह वेनेज्टे हुआ 14 तुष्डे हुआ 13 को मंडे हुआ और 12 को संडे हुआ आंसर आ गया वही तरीका है कोई गलती नहीं होगी है ठीक है कि तब बंज में आया है कि अरे बोलो कुछ इस ठीक है देखो एक फास्ट तरीका सुन लो वो तो मैं इसमेनों के देखो बारा जनरी है अब बारा जन चोड़ो कितने दिन बच्चें गुन्नीश फर्वरी के कितने जब ले रहे हैं गुणंतीस ठीक है इसका मत्लब है gueChat जो बारा जन्रेय को भी अरती नहीं यह अबITH बहुत-चे यह रिपीट video cortex BRAC ए इसने यह बेख बूब Mai तब यह बहुत वाला है ते मैं तिन पूला था किसन आगे जाए लोगों को अरे बताव या अभी दिख रहा नहीं दिख रहा दिख रहा है दिख रहा थे चार संक्या पी क्यू आड़ा समंध में दो खतन बस उसमें डिस्टेंस की बात की थी इसमें वही बात है ठीक है चार संग्या है है PQRS के समगने दो खतन दिये गये हैं उप्रांते एक परसन दिये है अब दियान देखना पहला एक एक statement पढ़ना फिर उसको देखना आर जो है ध्यान समझना फेली बाद दो 4 संख्या दिये PQRS ठीक है आर जो है P और Q से बड़ा है ठीक है आर जो है P और Q से बड़ा है अब पूछ क्या रहा है मेरे को जहां देखना चार संख्या है P Q R में से कौन बड़ा है मुझे बता जब यह पहला statement तीन संख्या की बात कर रहा है तो यह मुझे कहा से answer दे पाएगा काटो S1 कभी प्रयाप्त नहीं सबसे बड़ा नहीं है अरे भाई तीन स्टेटमेंट के बारे मुझे कुछ पता ही नहीं तो कैसे मुझे पता होगा अब देखते हैं अप उन क्या दोनों प्रयाप्त हैं अब दोनों को लेके चलेंगे यह समझ में आया ना यह दो सीख लो फट से ठीक अब दोनों को में लेकर चला नहीं बाद इतना पता लग गया जब यह P Q सबसे बड़ा नहीं है तो दिखना पी और क्यू में से जो है और बड़ा है और जो यह सबसे बड़ा नहीं है तो एस कहीं भी होगा इसका मतलब है इनके बीच में हो सकता है इधर भी हो सकता है इधर तो नहीं जाएगा जब इधर नहीं जाएगा तो सबैक से बात है कि आर मे है हाँ एकदम प्रयापत है क्योंकि मुझे पता लगे कौन बढ़ा है जब का पता लगे जब मिन दोनों को मिला कि आप से बढ़ा है अब दें है बस समझने की बात होती है पेटर ना सो पस्टन्टे चीज मिल रही है नहीं मिल रही अपने को यह जीद रखना सबसे पहले क्या करना मैंने इसमें क्या बोला था यहां पर मुझे बता रहा है बल रहा है आर जो है पी और क्यू से बढ़ा है सबसे बढ़ा नहीं है अगर यह बूलता कि छोटा कौन है तो डारेट मुझे सबसे बढ़ा चाहिए मुझे अब मैं दोनों को मिला के मैं देखता हूं कि दोनों पता लगता है हां और जो है और अप अब द्यान से देखना, इसमें द्यान समझें, मालो की चार है, ठीक मैं इनको छोटा बड़े के करब में समझें, बढ़ा रहा हूँ, अब इतना तो मुझे पता है कि S जो सबसे बड़ा नहीं है, तो S तो यहां पे कभी नहीं आ सकता, S कभी नहीं आ सकता, ठीक है, अब द्य समझें, S यहां पर कभी नहीं आ सकता, S यहां पर भी आ सकता, यहां पर भी आ सकता, कहीं पर भी आ सकता हो, दूसरी बात देखो, जो मालो की मैं S को यहां पर पिक्स कर लिया, तो सबाइक सी बात है, P और Q, P और Q यहां पर भी आ सकता है, Q, P यहां पर भी आ सकता है, कहीं सबसे बढ़ा है यही आंसर जानना चाहरा तो सबसे बढ़ा है बस तो दोनों सबसे प्रयाप्त है प्रयाप्त है यह प्रयाप्त है क्योंकि अपने सब्सक्राइब अब अगला देखो सारे डाटर सब्सक्राइब कर लो यहीं आएंगे चैसाथ क्यूशन पास हो जाओ गई नीचे अब देखो दो ख़तने चोड़े अब यह कुछ मतलब देखो पहले पढ़ आनिका भाज्य सं संक्या है तो आबाजे संक्या देखो जहां समयना दो भी हो सकता है तीन भी हो सकता है दो लेके चलो अब क्यों क्या मेरे को पूछ रहा है यदि एन दस और बीस के बीच एक मात प्राकरतिक संक्या है तो एन क्या है अब द्यान से देखना मुझे बताओ प्राइम नंबर है प्राइम नमबर देखो, अब देखो, मैं इसे नहीं बोलता हूँ, एक से लगे सो तो याद कर लो, अब दस और बीच के बुछ बोला चलो, ठीक मैं दो तीन तो नहीं ले सकता, अब मुझे एन एक अबाजे संक्या, देखो, यहाँ पर बहुत सारी पॉसिबिलेटी बन रहे दो, तीन बहुत सारी बन रहे हैं, अब दस तो बीच के एक मातर प्राकती संक्या, तो देखो, देखो, गयारा भी हो गया, प्राइम नमबर, तेरा भी हो गया, सतरा भी हो गया, गुनिज हो गया, मैं कौन सा लूम, मिरे को तो कन्फॉर्म करी नहीं पा रहा है, तो पहले स statement भूल जा, पहला statement भूल जाओ, आगे देखो, and को 4 से विवाजित करने पर शेस्पल एक आता, अच्छा, वो 10 और 20 के बीच में, अब जहाँ देखना है, 10 को और 11, 11 को 4 से करना हूं चलो, वो तो नहीं आ रहा है, 13 को देखो, मैं 13 को 4 से विवाजित करता हूं, तो एक सेस्पल आ रहा है तीक आगे देखो 17 उसको भी मैं विवाजीत कर रहा हूं तो एक सेस्पल आ ठीक है इसका मतलब तो यह तो मेरे समझ में आ गया अब मैं 13 और 17 में से क्या लोग यह तो मेरे दो है अभी मेरे को हंट्रेट पर्सेंटेज आंसर नहीं दे रहा तो इसका मतलब स्वाइन और एकस बो आसी मिल रही है जो दोनों केस फोलो करें तब भी आंसर नहीं आ रहे हैं पिर बहुत हीजी होते हैं क्यूशन बस समझ लो इनको आगे देखो यह क्यूशन यह दिया है छोड़ दो मैंने जो तरीगा शिका रहा हूं उसी स्टेप बाइस्टेप बढ़ो पहले स्टेट्मेंट पड़ो उनका गुणनपल इक्कीस है ठीक है वे इंटो तीन करोगे तब इक्कीस आजाएगा अब इनका मान भी चेंज हो सकता है तो दो संक्या क्या है मेरे को क्या पता यहां पर बहुत सारी संक्या पॉसिबिलेटी बन गई तो मेरा पहला स्टेप्मेंट जो है आंसर देने के लिए प्रयाप्त नहीं है अब पहला भूल अब मैं दोनों को ओपन कर रहा हूं कि मतलब 27 मैं अब इन दोनों को मिला कि दे सकता हूं उनका गुणनफल 21 है अब मेरे को पता लगया तो यही दो फिर बता रहा हूं यह बहुत है ऐसा नहीं है इजी है बस जहान से करना अब देखो यह गलती मत करना कभी भी तेक है अब यह मत चोड़ के आना नहीं तो गलत करने नहीं चोड़ने इसके घर के पीछे से 25 मिटर चलता है अब इसके घर के पीछे से 25 मिटर चलता है तो कहां चल रहा है पचीस मिटर यहां चल गए आगे बताओ फिर वह दायने मुड़कर तो मैंने कल बोला था ऐसे द्रेवट लाइन कुछ लो अपने आपको खड़ा करो यहां पेसे खड़ा कर दो पैनल रखो तो मेरा राइट किदर हो जाएगा इदर हो जाएगा पचास मीटर चला हो तो आगे बढ़ो फिर वह बाय मुड़कर पुना साउथ इस्ट वैस्ट अब देखो इसके पारेंभीक बिंदू से तो ऐसे है यह एसे है ना इधर एकदम ऐसे है ऐसे तो मतलब नौर्थ वैस्ट नौर्थ वैस्ट किदर आ रहा है ठीक है उत्तर पच्ची आगे आंसर कुछ भी नहीं करना है यहां पर बनाना में से याद नौर्थ और वेस्ट ठीक है अब यह गलत नहीं होने चाहिए बच्चों जीसे क्यूशन है अरी 2011 करते आ रहे है यह गलत नहीं होने चाहिए अब आजाओ वापिस से आगे अपने पास डाटा सपेसे वाला जैसे क्यूशन आए ध्यान से समझनां बहुत इसी क्यूशन में क कि देखना सबी संग्यां दो से विवाज्य है दो का पाड़ा बोल दो चाह आठ दैस बारा चोदा सोला अठारा वीस बाईस चोईस यहांदा लेलो 26 तक लेगे पिर भोला है अगला सबी संग्यां तीन से विवाज्य है 3 6 9 12 15 18 21 27 और 30 अब आगे अब यह अपने पास संख्याओं को सम्मों बन गया जहां समझना यह खतन है जो खतन बन गया अपने पास अब दो भी आगया तीन भी आगया चैर भी आगया पांच नहीं आगया ठीक है पिर आगे देखो ऐसे साथ नहीं है आठ आगया अब निश्क देखना छैसी विवाजित किया शैसी विवाजीत ही हो गया चैसे बारा अठारा ठीक है चोईश तीस बात है अजना इसे पर देखो दो और तीन का जब आप ल सिम निकालोगी जहां समझना तो क्या एंग अच्छ है जितनी भी संक्याय होगी इनसे बननी वाली संक्या है को हमेंसा चैसे विवाजीत हो गया एकडम सई पता लग गया सभी संगय चैसे विवाजी अब देखो एक तारिका तुम यहां पे तरिक है ना देखो जब्सक्राइब आपने को ऐसी जो सभी संगे करने करने कर दो शेवी विवाध जो अलग अलग मत पढ़ना इनको ईक पड़ो जो यह ओंकर कहा है यह है यह नहीं है यह नहीं है यह यह नहीं है तो इसमें इसमें वह चुनना है जो चुनना है जो च्छेटमेंट है यह जो है यह आपको ऐसी संखिया पूछ रहा है जो दो थीन से विबाद्य तो वह क्या आएगा ना दो तीन के अच्छा है च्छे और च्छे बारा च्छोईस तीस तो अब सभी संगे च्छेश विवाज्जे है सारी की सारी है सारी की सारी है चार से है नहीं है आड़ दो इंसर आगे समझे रहो ना तो यह चीजिए याद रखना मतलब सर्फ कथन पर फोकुस करना है तो और क्या पिन तो उसके बाद आएगा ना अब मैंने बोला था उस दिन भी आप लोगों को अपने उस तरीके से मैंतल से करेंगे पहले में वह वाला में देखेंगे ठीक है कि देखो सभी बिल्या कुत्ते जो सभी बिल्या है केट है सारी की सारी डोग है तो मालम गविन ऐसे करके बना लिए डोग सबी बिलिया जो है ढूग है फ्ल keeping सबी काली ऑब जब जोड़ा को यह न यह ने लो अब यह थीम हुष सक्ते हैं अब प्रम लेलू अब यह 3 तीन केस बlay रहा हूं तो हमें से यह रखनAg case possibility बना के चलना कभी गलत नहीं होंगे ठीक है अब जहां से देखना सबी कुत्ते काले हैं अब देखो इस case में तो नहीं हो रहा है नहीं इसमें हो रहा है एक में हो रहा है तो उससे मतलब नहीं है काट दो इसका स्वास नहीं निकल सकता आगे देखो तो यह automated दो फिर बार-बार बता रहा हूं सारे case लेके चलना कभी गलत नहीं होगा जब ऐसा डाइग्राम बनाते अब आ जाता है अपनों वेल्यू के में तरड़ वाला है तो मेरे माना कि नए जादा बढ़े वही रहेगा तो जादा बढ़े रहेगा कि कुछ नहीं हो एक बार प्रैक्टिस होगी तो दीदिर हो जाएगा वैलू अपन देते हैं यहाद है नहीं चीज सबसे पहले वैल्यू अपन देंगे सब्झेक्ट को मिलेगा सभी है सभी में आएगा इसका सभी सबसे पहला काम यह करना है इसमें सबसे मैं सबसे में सबसे में हैं मैं एक बार पूरा कौंशे प्रिवाइज करा रहा हूं वेल्व मैथाड के लिए कुछ पॉइंट है सबसे पहले दिएगे पर्शन में खतन में निस्का के सब्जेक्ट और प्रिडेक्ट के मान निकला है तो यह अपने लिख लिए है सबी कुत्ते काले हैं कुछ कुत्ते काले नहीं है तो यह आता है पचास और यह आता है सो सबसे पहले मान लिखना आपने में सबसे पहला काम यह करना है खतन हो निस्का के साइन दे दो यह अपने दे दिए साइन पॉजिटिव पॉजिटिव नेगिटिव नेगिटिव ठीक है देग ए निसकष में यदि निसकष केवल एक खतन से संबंदित हो तो दो टेस्ट करना है अदिक ध्यांसे सब भी कुट्टे काले हैं तो यह दोनों से संबंदित है न तो दोनों का अपने को देखना पड़ेगा जब भी इस type का है तो पहले सबसे पहले साइन टेस्ट, दोनों का positive है, positive into positive हमें सा positive आएगा, निसकर्ष कभी negative नहीं आएगा, direct काड़ दो, ठीक है, अगला देखो, कुछ कुछ कुटे काले नहीं है, अब इसमें कुटे और काले दोने statement का use हो रहा है, तो यह दोनों positive है, positive का positive कभी भी निसकर्ष negative नहीं आएगा, direct answer आगे, अगले आगे बढ़ना है नहीं पड़ा अपने को, सबसे पहले यही condition फुल्फिल किया करो, अब इसमें फटशी answer आगे, कुछ भी नहीं करना पड़ा अपने, ठीक है, तो मैं आगे बता रहा हूँ, scientist कर लो, अगर खतन सकारा आत्मक है, यह दोनों बोल ला है, negative तो गलत होगे, यदि खतर नकरात्मक होगा, तो निसकर्ष भी नकरात्मक होगा, तब ही आएगा यह, आई और खर्च होता है, तो आई से ज्यादा कभी भी खर्च नहीं होने चाहिए, तो ध्यान सब्जेक्ट का खर्च आई के बराबर या उससे कम होना चाहिए, प्रिडिक्ट के लिए सीम होगा, अब जहां देखना, जैसे मालो सबी कुत्ते काले हैं, काला, अब देख यहां पे कौन इनके दोस्ती करा रहा है, बिल्ली है, जो पहली बात उनका प्रिडिक्ट, जो सबजेक्ट है, मिज़ों दूखो, मध्यस खर्चा जादा कर दिया तो यह से भी केंसे लाउट हो जाएगा तो यह चीज़ है यहां पर देखेंगे आगे और क्यूशन आएंगे अभी तो वहां पर सारा मेथड़ लागू हो जाएगा ठीक अब याद करो मैंने कल भी बोला था यह क्यूशन अब देखो सेम क्यूशन है उपर दिये गया नुकर में कितनी विशम संख्याओं के बाद विशम संख्याय आती है अब यह पता होना चाहिए अब देखो यह बच्चों जैसा क्यूशन है इसमें गलती मत करना जहां से देख धरिफां एधी अब तीन के बाद में नो आ रहा तो विशम संख्या आ रही है तो यह बन गया है नो के बाद में आट यह नहीं आएगा ठीक है फांच प चाहरह है और बेंडेर बही अब इस प्रॉद्ट मत करना एक्जाम में यह आपको आपको मायंड कितना इस्टेवल है यह सबसी है झाने इसके घलती मत करना अब देखो यह आपने कितने कर चुके हैं ग्यारा से करते आ रहे हैं अब यह गय क्यों गलत मत करना लड़कों के पंग्ती है रो है तो रो हमेसे ऐसे बनती है पहली बात यह जो बाई छोर से तो यह लेप्ट हो गया यह राइट हो गया ठीक है अब फिर उताल दो केश लेगे चलना कभी गलती नहीं होगी यह बाई छ भी जो है मालो देखो एक केस में क्या हो सकता है कि यहां पर आजाए वी मालो की यहां गया 18 इसतार यहां पर आ गया 17 लोग यहां पर गये ठीक है है अब आगे क्या है वह जो है एक दाई और यहां से तो मतलब इधर जाएगा और 11 पर है जी जो है जी जो होगा जो भी है वह सबस्तान अब यहां से वी से तीसरे इस्तान पर दाईने चोर आप यहां से वी से तीसरे इस्तान जहां समझना तो 18 17 16 16 मलब इसके according कि कौन से स्थान पर हो गया 15 रिए स्थान पर हो गया उटमेटिक इसने लोग हो गये 14 लोग इदर बचें तो 27 27 में 14 जोड़ गैं 27 में 14 जोड़ लो कितने आगे 41 आंसर कि आगे कि कर समझ वह कैसे निकाला बना चलना क्योंकि अभी न अभी यह तो नोर्मल यहां केश बनाने वाला दिया नहीं आगे आगे पूछा है डाटा सपेंशे के से थ्यां से देखना एब सी जो है डीशे चोटा है C जो है D से चोटा है C जो है D से चोटा तो मुलब D बढ़ा होगे है C से आगे देखो D से चोटा है C जो है D से चोटा पर मतलब C की ही बात कर रहा है A और B से बढ़ा है और ये जो है A और B से बढ़ा है अब यह द्यान देखना है पूछ रहा सबसे छोटा कौन है मुझे बताओ कि यह पहला वाले statement देने के लिए प्रयाप्त है कहीं प्रयाप्त नहीं है क्योंकि इसमें पता नहीं लग रहा है एक जाम में आपने को दिया है तो यह तो पता नहीं लगेगा जो मेरे को ए और बारे में बताएगा वहीं बताएगा मेरा अंसर तो यहां पर सी की जब लेके चल रहा हूं तो सी की बात ही नहीं हो दिए तो मैं कैसे अंसर बता पाऊंगा आड़ दो ऐसे ही अब यह जो है जो है बड़ा है सबसे चोटा क्या हो गया बी तो हाँ यह दोनों मिलके मेरे के लिए प्रयाप्त है आगया डी अंसर अब मुझे बताओ क्या था इन क्यूशनों में फिर बार अब देखो अध्यान समझना एक और अजार के मतेशिक कितनी पूर्ण संक्या है पहले हो नमबर पूछा जिन में एक चार है लेकिन चार से विभाज्य नहीं है अब देखो ध्यान से समझना बहुत तीजी क्यूशन है मैं फट्शे करवाता हूं देखो पहली बात तो जिन अगर डो मैधड अगर आपको यादो वह सब सारी चीजैसे देखो चार से इकाए ऐक पे आने वाली संक्या होती है यहाम समझना अब इसमें से वह संक्या धो जो चार के पाड़े में आती है चार के पाड़े में लेकिन ठाजन Licaaf Secure नहीं है पढ़ देखो चारuj sincere विवाजret है तो ये तो इसके बाद 68 आगया बत्तर आगया चिंतर आगया चोड़ाशी है चोड़ाशी कट जाएगा ठीक है फिर अट्याशी बानमाच च्यानवास हो अब देखो एक दो तीन च्यार पांच छह साथ आठ बीस में से आठ गठा दो आंसर पट से बारा अब यह तो यह तरीका था ज सबसे पहला एक चार आया तो यह कट गया चार से नहीं लेंगे अब आजाओ चौधा चौधा चार श्यवाजिघ यह लेना पड़ेगा अब आजाओ किदर कब किदर आएगा हैगा चुछ तो है तो यह कट गया आउट्टमेटिक चौथेश है होगा ठ्ष्यानलिस होगा हाँ होगा ध्यागी नहीं होगा क्योंकि आधालिस चार सी विवाज़ी है नहीं लेंगे। गुधन-चास होगा हाँ होगा अब आगे देखो चोवन हाँła सी विवाजित नहीं लेंगे तर् undertaken 4 जोद्रन नहीं तो लेंगे कि दिक्कत नहीं है यहाँ पर पता होना चाहिए फोर्मुला जब तक आपको पता नहीं होगा तब तक नहीं कर पाओगे तो तुक्का उक्का मानना हो गलत है कि अचाहे है यह देखो करों कि यह बहत इजी वह देखो और आप फटापट नहीं है आप तो दिक्षाइव माना कि दो दात्यों कर मसह कर मेंदा यह दो व्लुम दिया एपने आपने ऑंठीक है यह दिया अपने और यह दिया है क्यूंकि पत्तेक बुझा पी की दुगनी है अब दिहान से समझना यह और क्यूंकि पत्तेक बुझा पी की दुगनी तो बुझा को इसको दुगना पादेगा और Q का धर्युमान Q का धर्युमान अपने को धर्युमान तो दिया ही है Q का धर्युमान P का दुगना है P का दुगना तो मुझे इसको 2 से multiply करना पड़ेगा तब ही जो है इतका बराबर आएगा ठीक है अब इतना पत्ता लग गया और यह अपने बुजा के बारे में पता चल गए है ठीक है वोलिम के बारे में तो इतना सारे चीज़ी दिये होई थी अब देखो माना U upon जो है क्या Mx upon है ठीक है U बराबर क्या है M upon X है ठीक है और V बराबर जो है N upon Y है ठीक है ध्यान समझना तो M की जगह है अब देखो यहां पर M की जगह अपने को क्या रखना पड़ेगा यहां पर अपने को रखना पड़ेगा 2M ठीक है और X मालों के X के X प्रिश्ट है लिट लिए नहीं निकल लेगे निकलते हैं आप इसका देखो इसका थो य की आएगा बहुत अच्छा क्यूशन बन जाएक फट्छी अर्म कोई दिखित नहीं अब देखो अब जो अब यहां से समझना अब U बराबर M M जो है ठीक है और V बराबर N अपोन Y है M तो अपने को रखना पड़ेगा टूं ठीक है और X रखने को पड़ेगा अपने को जो वो ल्यूम है वोल्यूम है तो यह मतलब आठ जो है आएगा ठीक है अब बराबर एन अपन वाई तो एन यहां पे तो एन नहीं आ जाएगा ठीक है अब इन दोनों के बीच में समंद्ध पूछ रहा है क्या समंद्ध बनेगा अब देखना कि दो से दो कटके यह कितना चार तो सब्वाइश इसको इसको भी अगर पूट करें यहां पे तो यहां पे आगे चार यू भी बराबर कि अपन को वी बराबर एन अपन वाई अपन वाई अब देखो एन किसके बराबर है टूएम के बराबर ठीक है देखना अब यहां पर आपने के बराबर एक जो यहां पर यहां पर यहां पर एकसे बराबर है तो आट च्यून पार आएगा और देखना भी बराबर यह एक काता चार अब चार आपण paragraphs आ गया अब हैं अपोन एक्स की जो वेलू है अपने को क्या दिया है यू अब यहां पर रखो यू तो वी बराबर एक बटा च्यार यू ठीक है तो क्या हो गया है च्यार वी बराबर ठीक है यू आगे आंसर बहुत इजी क्यों सुन है बस यह फोर्मूला पता होना चाहिए कि समाझ में आया हुँ क है वेह पुंच के अडिया मेरे अधि सभी दियान इसम प्रेसे प्ड़क पाता होना चाहिए ठीक है विद्यान है से ओम ग्रार्ट है चैकर्टा का आइतन पर लुड़ा होता है मुझा की होता हैं ठीक है पहली पी गन है इसका बुजा क्यूब आईतन है अब इसका आईतन अपने को दिया है पी का आईतन अपने को दिया है एक्स तो सब एक सी बात है जो भी बुजा होगी ठीक है यह डारेक्ट दिया है मालू मैंने इसका मालू बुजा क्यूब है जहां समझना ठीक है बुजा क्यूब ओर आपने को MN दरिवन दिया है और अपने इनका relation दिया है वह значability समझने वाली बात हैई क्यूंकि जो परतेक बुजा है वो P की दुगनी है क्योंकि जो परतेक बुजा है वो P की दुगनी है अब मैंने बोला था हम्मेशा जो है यह कम है तो इसको दूगना करने के लिए इसको करना पड़ेगा ना अब जहां से देखना जब यह 2 है ठीक है तो 26 बात है जो है इसका जो आईतन आएगा वो कितना X बराबर आएगा 8 ठीक है और 27 X बात है जब यह जो है यहां पर जो है इसका जो भी आएगा मालोगी यह जो भी वह एक कि मालोगी 8 गोना होगा 27 बाता जब आयते लुए तो वह रहीं तो यह बराबर एक का जाएगा एक तरीका यह होगा अब आगे देखो और क्यों का दरिमान जो है पी का दुगना है Q का दbenला जो है क्यों का दरिमान के भी लिए यह जो है यह सब्सक्राइब दिया अपने को यहां से अब जो इसका आईतन है जो यह किसका नहीं किसके आइतन का जो पी का इतन हो कितना आठ गुना है तो अपन बराबर लिख सकते हैं ना मैंनों वाई का बराबर जो यह बोल रहा है कि और कुछ भी नहीं है ठीक है कि समझ में आया अब देख लेना ऐसा कुछी नहीं है बिल्कुल एजी क्यूशन है अब बागे देखो अब यह बहुत इसी क्यूशन है यह गलती मत करना यह पहले विख्यूशन कर चुके अब दो जहां देखना एक सिक्सक टीचर माले ओ तीन च चात्र है का ओसट आयू तो एक्स वन ठीक है मालो कि मैंने एक्स वन प्लस प्लस एक्स टू प्लस एक्स इस त्री अब आगे देखो थता प्रते चातर के आयू का अंतर, मनलोब T4-X, कितना दिया है, 20 दिया है अपने को, अब वही है, दो इक्योशन है, काट लो, डारे टी देख, यह माइनस कलो, यह पलस हो जाएगा, यह कट गया, तो यह कितना बच गया, 4X आ गया, 4X आ गया, तो इसमें 20 में 60 आ गया, X बराब चाहो तो ऐसे कर सकते है, यह पैटर्न, अब दो, एक मैं बताता हूँ, Option Method, इस पीड लाओ, एक एक सेकेंड के किनशन है, अब दिया है, Option Method, मैंने मालूब देख, मैने क्या बढ़ा, B और C में से लेना, मालूब मैंने B ले लिए, टीचर की एच, तो सिख और की आयू कितन आजाएगा यहां से दस आएगा अब ध्यान समझना और परतिक स्टूडेंट की जो है सेम एज तो दस इंटो तीस आप उनके निकालते हैं चार बराबरे 20 दिया हुआ इनके आयों कितना आना चाहिए अस्वी आना चाहिए न वह इसी उप्शन से आ रहा है चाहतो अप्शन में आप टाइम लगा दोगे फिर बारा बतार ओप्शन में तब किया जाता है जब आपने तरीका नहीं आता हो तो दो इसमें भी है जातो अप्शन में तर से करोगे तो फट्शा अंसर आ जाता है छोड़ो देखो एक व्यक्ति ने कार खरी दी तीन लाक में बेज दी माल उसने एक सुरुपे में खरी ती जहान समझना और उसने इतने में बेज दी तीन लाक में बेज दी यदि उसे बीस पर्तिसद की यहां पे हानी हो रहिए तो उसे कार कशिन में कितने रुपए खर्च के अब देखो ज्यान से समझतेब्ञां यह जो वेली आई है सब्वा क्लस्टी बाह pada 3,00,00,020,00 pag यह सब्सक्राइब गया चार दोना मलोग 2 से काट लो चार और चाहिए चाहिए अट्ठ कर लो चाहिए दो है तो इस एतर हो गया है तीन जीरो आगे ठीक है अभी पांसी बोना कर लो जीरो पाचम पच्छीज दो पांसी पैंटी पैंटी साथ आगे अंसर अब दो सेकेंडों में अंसर आएगा कुछ भी नहीं करना है यह मैं तब ना दिमाग लाएवर आराम से यह कितने परसंटेज अब लुए क्योंकि यह सो थी तरीका आराम से यहीं बता रहा हूं यह फट्षे परसंटेज किसका माहना क्या है कभी नहीं होगे फिर वह सेलिंग प्राइज वह सब चीजों चक्रों मत पढ़ो ठीक डारे टांसर अब यह देखो एक ऑप्सन मैंसर द्यान से देखना माल लो मैंने तीन लाक साथ अजार में खरीदी थी ठीक और उसको मैंने बेच दी तीन लाक में तो मेरे को कितने घानी हो रही है साथ अजार की कितने पर तीन लाक साथ अजार पर ठीक ज्यान समझना तो यह अगर बीच परसंटेज आ गया तो आंसर आ जाएगा चार से चार की जिरू गया ठीक है चंचंचंच तीस हो गया अभी देखो च्छे का भाग दो सो में कितनी बार जा रहा एक च्यार गया शेरो कड कर गया अब दो 25 है अब यह पांसे काटलो पांच शेकंट पांच इन पांच चैप पैंटीस अब देखो यह मालों को देरा सो आ गया यह समझना यह जो तेसतर है अ कि 1075 पर पर पे और निकाल रहे है पेच्छे से काटो इसको चाओ तो पीछे से काट नहीं पच्छी से कड़ों 50 से फिचे सब्सक्राइब हुआ थी क्या सकते हैं दोनों बता दि Всемेरे बने करो कि आपके पास अच्छा है तो क्या ही फालतों और हो है जब आंसर आ रहा रहा है क्या मतलब फालतों आप देखो वेरी वरी इंपोर्टेंट लगा लो पिछले दो तिन साल से यह क्योशन पूच आपकी बार भी पूचा यही दोजा बाइस में भी मिलेगा आपको यही सेम क्योशन सेम आंसर मिलेगा परशंटेज पूच रहा बार यही सेम 2022 में दोज़ा बीस तोज़ा बाइस दोज़ा त्यस सेम क्योशन पूच रहा है और हमें से एक जीसा ही आंसर आ रहा है तीनों के चीन आपको यह लिए अब ध्यान से देखना इसको मैं दो तिन तरीके से बता देता हूं ध्यान से देखना पण मेरा माना इसमें कौ तो मैंने एक तरीका बताई है तो देखो पहले चूट दे रहा है दस परसंटेज की बीस परसंटेज की कर्मी चूट दिया फिर उसकी बाद तो देना पड़ेगा उसको एक तो यह तरीका है पन मेरा माना कि वह मत लगाना वह उसमें आप बहुत ज्यादा हो जाओगे तरी यह मतलगा जैसे मैं बता ड़ता हम एक पूस न इसOOO इं तुज यह छूट दे रहा आपने को सो गया दस माइने 20 कितना मैंने 30 माइने 30 माइने 32 मतला दिस्काउंट दिस्काउंट देगा कितने को बच गया इसका अब इसके बाद में इस पर दस परसेंटे सेवा कर तो एक सुदस बढ़ा लो जीरो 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 गया अट इन्टू ग्यारा टट्यासी आठ ग्यासाइट च्छाइट चौत्तर तो तो सेवन पॉइंट फॉर एट ठीक है अभी तरीका दिया है करके देख लेगा इससे भी सेंट पॉर एट ठीक है इसके पहले दस परेंट सेवा कर मालों पहले सोपे दस परसेंटेज करका बुक्ता देदें 110 ज्यान समझना यह कट गया 110 आगया अब आगे देखो पिर उप शूट दे रहा है कितना बीस ओं दस मिरें झूट तो वह इनलों की वह आजाएगा कितना 32 परेंटेज चूट तो इसमें निकालो के कितना दो में से 8 ठीक है और इधर किया 10 में साथ तो यह आगये आठासर परसेंटेज पर नहीं गलतिया आवा ना इसमें ऐसे नहीं निकालना पड़े पहले आप 110 का निकालोगे इसके चूट निकालना पड़े बीस परसेंटेज़ चूट निकालो जीरो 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 करें नोटे बतर शाथ 79 79.2 आया ना यूद्विशिए इन तो नहीं तो गलती हो रहा कि नहीं नहीं अट्यासी आए न यहाँ पे देख रुख जाओ जीड़ो आठ्यासी ठीक है यह अब अट्यासी पे दस पर संट एक चूट जीज़ गया नोट बहतर साथ नोट बहतर बहतर सब्सक्राइब सरख चैएनों काल कुछ ज्तों कलती हो रहे लjeixon रहे हो यहां पर यहां पर सबस्क्राइक correlate गया पर इस प्रयांकर ना उन्हेंडश दर्फब티। जीजिरू गया ग्याराट अट्यासी आठ ग्याराट च्यासट चोटतर चोटतर पुइंट आठ रुपे सो बुपतान करना पड़ रहा है ठीक है अब यहां पे दस पर्थेंट सेवा करका बुपतान देता है तो 110 रुपे हो जाएगा कोई चीज इसी आठ़ी जीमालों तो टेक्स दे दिया दस परसंटेज दिया न तो दस परसंटेज देगा तो कितना 110 है तो इन्टू 110 रुपे टेस्ट दिया तो वही 110 याएगा ठीक अप्छिए बाद में क्या करा रहा बीस परसंटेज की चूट और कर विस और दस परसंटेज करमिक च तरीका लगा सकते हो ठीक जो भी है परेसेंटे चूट त्याइव देखने ही तर दो तीन साल यहीं क्यों आ रहा रहा थो इंपोर्टेट रहा है देखो दस परसंटेज की चूट दिया अब दो एक तो तरीका देखो पहले बतारो पहला तरीका आप मालो सो रुपे मानो इसप पर देखो पर कितने मान निकालना अब बोला इस पर दस परसंटेज का कर देदो तो 110 का मान निकालना जीरो जीरो यह कटिए ग्यारा दुना 22 आया ठीक है दो ग्यारा सा सता था 79.2 ठीक है तो यह तरीका है अब अगला देखो इसमें वही सेम करो 100 मानो सो माना मैंने 20 परसंटेज उसके दिया तो यह कितना गासी पर जब मैं 10 परसंटेज का मतलब 90 का मिलू तो यह बत्तर आ गया बत्तर वह वापे टेक दूंगा तो वही आ जाएगा ठीक है अब अगला देखो यहां पर वही सेम चीजा ना अब देखो नोट भत्तर शाथ आगे अब देखो तीनों के तीनों से 79.2 आ रहा तो ग्रा के लिए सबी विकल समान रूप से अच्छे है यही पैटर्न है यही पैटर्न से करना ठीक है वह परसंटेज चेंज वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो चाहो तो लगा रहा है गलती बता उन्हों उसमें क्या करे थे ज अब यहां पर गलती करें तो तो तोड़ा गलती हो रहा था इसलिए आपनाना अब फिर बारपार बता रहा हूं यही सैम क्यों आगे बारा है और तीनों का सही जिए और देख लो तीनों के सही किया गया अब जहां से देखना अब जहां से देखना इसने बोल दिया एक से 26 तक वर्णित किया गया है तो यह लिख दो एक दो तीन च्यार पांट छह साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा अठारा गुहनीश बीश एकिस बाइस तेईश चोईश पचीश चबीश ठीक है अब देखा आगे पड़ो जी एच आई दिखान से समझना ऐसे करना पड़ेगा इनक्यूशनों पर जी एच आई इससे आ रहा है पंद्रा सो अठा अब देखते जी का वेलू कितना है साथ है हुआ ठीक है साथ है एच का वेलू लिखो आठा है आई का वेलू 9 अब द्यान से समझो यह मेरा वेलू मिलंब इनका यह आ रहा है यह से आ रही है अब तोड़ो दूगना करो दो सी गुणा कर दो दो नम ठारा ऐसे लागी एक दोटी सोला सत्रा असे लागी दो चुस पंद्रा पता लग गए आपने को मैंतर बस अब डी इए एप देखो डी डी कमान कितना च्यार कि कमान कितना पांच अप कमान कितना च्छे ठीक है अभी देखो 912 आ रह मैं यह लोजिक नहीं लगा पारा था आ felic Grade च्छोटी छीज़ए टिर में किलिक कर जाये पास उजाओ आप मैं मैं फिर बता रहा हूँ एक एक क्यूशन है जो आपका सब्सक्राइब बहुत हीजी था और यही गलती है क्या ही करोगे तो ठीका बाद आई देखो यहां पर पूछ रहा कि यहां पर क्या आएगा अब ओप्सन देखो एक दिध्यान से समझे इन दोर में पैटर्न पकड़ो एसे भी गया अच्छा थीक तो यहां से एन आएगा इतना तो पता लग यह आएगा आगी देखो सी से ए गया तो मतलब क्या चोड़ रहा है दी फिर डारेक्ट जो है ए पर आ गया तो मतलब एन से एन चोड़ेगा ओव पी आएगा ठीक है पी आएगा तो ऑट्रमेटिक यह उप्सन गया है बहुत बहुत इजली पकड़ो आरा हम से एन पी आगे आगे देखो पी से एस आ आएगा जे कहां आ रहा है यह गया ओपसर ठीक है अब आगे देखो क्यों और यू में क्यों से यू में जा रहा है क्यों पी क्यू आर एस टी तीन संग्या चोड़ेकर आई से टाइए एबी से डिफ जी एच आई जे के एल एम एम आएगा कड़िए अंसर आगे अराम से करना कोई दिक्कत नहीं घलत नहीं होने है यह बहुत इजी इसन आपको 22 में मिलेगा पैटर्न सेम है क्योश्णों का अब देखो जाए पर पढ़ लो वहां पर गातांक है जब एसे में रहता है तो यह और टूमेटिक दो यह पता होना चाहिए कि दोड़ को च्कितना आजाएगा दोड़की पार दोड़ु पांस प्स Wasबात तष्फ चैट कितना जएगा चुटकर अगए तीन कौडOTiquement फेलो मैंने शिखाए भी था जब एं सेटी पड़ा था तरड़कों आप में इसको उपर लाना है मैलों यह द्यान देखना मैने किन गुण पावर तीन अब यह बन चाहिए पता अब लीगर क्या गया चाहर इंट चाहरे चाहरे 4-4 रीड़ा पूछ रहे तो टो पूछ रहा तो यह लेवेक्ट यहां सबचते पुषण पड़ोगे कंपद पता लगें तो यह एपलिक्स पूश्ता के अब द्यांसे देखेगा अधिक्तम लंबाई X क्या होगी अधिक्तम लंबाई X क्या होगी तो हाई एस strict इसे पूछा है अंधिका ज्यान से अधिन दन्स्रந्स लंबार्स होगे जिसके तीन बटा- Magazi अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है कि क्या है क्यूशन पड़ोगे समझ में जाए अधित्तम लंबाई एक्स क्या होगी यह एक्स क्या होगी जिसके की तीन सही एक बटा दो और आठ सही तीन चैर जो बटा तो यह पूरा पूरे पूरी नमबर से गूरा और लुका होगी यह दीच शीक बटा इसको पहले ने निख लेगा सजी घान नीचे वाले लेक्त निख लेगा ऐल सीएंप तो सात और पैंटीज का सबस्पोंग मैंने क्ली टार आएगा वागद दो चार ये कम चार तो तर की गलत अब यह गलत मत करना नहीं फिर बारवा बता रहा हूं यह क्यों गलत मत करना अब आजा विदा देखो एक ग्राप वाला क्यूशन है और याद करो इसी टाइब क्यूशन 2018 में आया था और वही जनम्दर वही मत्यूदर वही मैंने उस टाइम पॉंसेप्ट बताया था इसका अब यह कभी गलत नहीं होने चाहिए क्यूशन अब दियां देख किस समय वद अब दियान देखना गुनी से 11 से 21 में तो देखो 48 में से 31 यह गठाओ 35.5 गठाओगे तो यह ग्यारा में से गया तो कितना गया है यहां पर साथ बचा साथ में दो ठीक है यह अगे बारा पॉंच्छा रहा है बस अदितम पूझा जो जो मैक्सिम आएगा वह यह आंसर में साथ गया तो दो तीन में से गया तो यह 12.5 ठीक है अधिकतम पूझा आगे बढ़ो 96 से 71 तक यह देखो आँ यह सबसे मैक्सिमम आने के पॉसिबिलेटी बन गई है तो एक में से नो जाएगा तो पॉंट दो ठीक है अब यहां 40 होगे 40 में से 18 जाएगा तो कितना बचे अधिक जश्ट एक ज्यादा आ रहा है तोड़े सा गठाने में विद्यूदर कर दोगे तो आगे अंस है अब मुझे बताव यह क्या था पहले देख चुके हैं यह था क्यों मुझे फेल करवाया और मैं सही बता रहा हूं जब एक्जाम का मैं कहा है पहले से आपकी आपकी सारी क्यूशन आएंगे वहां से उनको अच्छे से कर लेना और एज एक्जाम में वही रिवजन के लिए लेके जाना रो जो आप बनाऊगे उसको लेके जाना वह दो त्रीन गंटे पढ़ लेना मैं फिर बारा बतारा क्यूशन में लगाना इनको देख लेना यही क्यूश अब दो में तो जाएगा ना दसमलों लगा लो 20 अब 11 का फिर एक बार जाएगा तो ओटोमेटिक यह तो गया काम से जाएगा अगर में यह भी लगाता ना तब यह आंसर आजाता है कि a 2259 नश्याणा में गया ठीक है अब कितना बचेगा अब दसमलों लगिए 2088 हो गया अब दियांशन से देखना ओटोमेटिक कितनी बार जाएगा 99 का 7 बार देखो अगर यह भी अपना था तब भी है अब देखो यह इससे भी आ जाएगा यह एक एक बार गया फिर देखो 38 बच गया 300C आ गया 300C आ गया तो यह कितनी बार यह तीन बार जाएगा ओटमेटिक यह कट गया आंसर आ गया सोचो ऐसे भी कर लेता तब भी एकजाम में आंसर आ जाता है पास हो जाता है अब फिर बार बता रहो इसी लिए हतकंडी अपने टूल्स ना अमेंसा बढ़ा के रखो कभी ऐग्जाम में दिक्कत नहीं होगी अब तीन बचा अब जीरो मैंने लगा तरैंट्ट फिर वापीस दो साथ दो साथ दो साथ थो अब मैं एक्जामे चक्राओं मैं इसलिए बता रहे हूं मैं हमें से तुमने लोगों हर तरीका बताता है तरीका जो पना रहा हुँ तो इसका रियल में दिया हुआ है अब यहां देखना है एक सताइस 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 अब याद रखने यह सेम चीज़े रिपीट हो रहे है इसको पुन लिख सेथे एक पॉइंट सताइस ध्यान समझने अब मैं दोनों तरफ कर रहा हुँ गोणा देख जितनी संक्याय रिपीट हो रही है उतनी संक्याय करते हैं से याद रखने हो ऊसे अभी समझ में आ जागा ऐसा क्यों करते हैं अभी देखो यह क्या जो डारेट मेतड़ भी है पर मैं चोछ दाँगा आराम से मैनुली शीखो यह एकस वाला मेतड़ शीख लो 127 आ गया क्यों दसमला गुणा करेंगे तो इधर आ जाएगा और दूसरा 27 27 27 से करके रहेगा डोट 27 27 27 करके ऐसे बचा रहेगा अब ध्यान से देखो जब मैं इन दोनों को माइनस करूंगा तो यह वाला जो पार्ट हो सारा का सारा केंसिल आउट हो जाएगा तो मैंने माइनस किया सो में से सब्सक्राइब देखो यह माल 27 बार है और एक पॉइंट 27 बार है तो यह कैंसल आउट हो जाएगा तो यह आगया एक सब्सक्राइब भाग देलो 26 अब ज्यान से देखना यह किस से कर सकता है नो से कटो नो से योग होना चाहिए ठारा तो यह 6,2,8,9 हाँ नो से कट रहा है यह देखो नो से कट नो एकम नो और पे कितना बचा तीन नो चो च्छतिस चोदवटा ग्यारा कहा हा रहा है चोदवटा ग्यारा आंसर आगए ठीक है तो मैं फिर बार बता रहा हूँ यह मैनूली सीखो चलो ठीक है अब एको तरीका शिखाता हूँ इस एक और मैं तरड़ा हूँ जो मेरे नोट्स में भी आपको दिखा होगा इधा देखो एकपुण सताइस है ठीक है तो ध्यान से समझना पहले सबसे पहले करते हैं जो भी जो संक्या है इस संक्या को भलब यह एकपुण सताइस है ठीक है तो यह संक्या को लिखो पूरा का पूरा एकसे सताइस ऐसे लिखो गया आप ठीक है फिर दूशी बात यह जो रिपीट न ने ही नाइन लिखते हैं नीचे अफोड तो दारिट अब फी तरीका है इसका करने का तो भी किया जा सकता पंचोडो मैंने मैनुली में बताथें दोनों में बतादी है सबसे बड़ी बात तो यह है कि उप्शन में things से भी हो तो दो सेश बस्ता हो तो डारेक्ट पहले LCM निकालो तीन च्यार पांच और च्छे का ठीक है ध्यान से समझना कितना आएगा LCM साथ आएगा ठीक अब यह मैं नहीं सिखा हो भी अब इतना तो बच्छों तर सीख लो भी पटा पट वहीं करोगे यह सब सीजी पता होनी चाहिए स साथ ऐसे संग्या कम से कम संग्या जिसमें सबका बाग जा रहा है अब साथ आ गया अब ध्यान से समझना यह जो साथ आएगा अब यह देखो चाहो तो डारेक्ट इन सारी संग्या को डिवाइड करके देख लो किसमें दो सेश पल आ रहा उसे भी फट श्यांसर आज अब ध्यान से कम करोंगा अब ध्यान से कम करूंगा तो कितना हो जागा बाराफ में से मालो 120 में घठाओंगा तो कितना जीरो यहां पर आट गया तो दस एक जार असी आ गया इससे भी छोटा है इसका मतलब मुझे सतरा से गुणा करना पड़ेगा ध्यान से समझा सतरा जी गुणा करना चाहसते सतर अब दो एक दो आ गया एक जार बीस अब कहां पे जश्ट दो ज्यादा आ रहा है फट्शे आंसर आगे कुछ भी नहीं करना मैंने मत सही बतारों भूत हीजी है एक तरीका तो यह था जो मैंने फट्शे बताया आपको तेको शाट वालाइक देख लो साट से आंसर भाग की देख लो चालिस इतकालीस चाहसो बारा आप देखो 60 का भाग दोगे 366 तो तीन सबस्तित गया तो तीन चांसर नहीं होगा इता देखो 60 का भाग दो 60 के एक बार गया क्यों दो बार जाएगा नहीं साट चालीस चालीस पचास बावन दो चैटे अड़तालिस अब देखो 484 चाहसोची गया तो 40 40 42 अब यहां पे इतना सेट पला रहा रहा है यह नहीं होगा इसका दो शाट में ब सब्सक्राइब करें कि वह क्या करें कि इनको सबसे भाग देगा वह भी तरीका है वीवाजी तक नहीं है अगर आपको पता है तो सबसे पहले याद करो कि वह क्या बोला है कि अब देगो मैं इनको क्या करोंगा सबसे पहरे दो घठा लोंगे तो यहां समय जैगा तो यहां से इसलों यह तो यह नहीं जाएगा यहां से पोसिबिलिटी है यह तीन चार यह नहीं होगा दो पांच और्स पाशों आईंसर है ऐब तरीका है अब देख टोम को बहुत नह कि आगे मैं क्या कर रहा हूं सोचो कि मैंने क्या किया इनको एक संक्या को ना इनसे भाग दे लिए ठीक है मालों कि अब मैं तीन से भी भाग दूँ इसको जिसे तीन मलब जिस दो गठाने के बाद में एक अजार इतना एक जाए रहा है चार क्या कि दो आगर थीओं कर फिर पांस कर दो आना चाहिए तो ज्यादा रहेगा क्योंकि आप में बच्चो जीसे निमत रहना चाहिए ठीक है पने एकजाम है तो इतना प्रकिश्ण आंसर निकालना है वह ज्यादए इंपोर्टेंट है तो इतना कुछ अगर कैसर नहीं है ठीक है आप देखो यह क्यूशन में बता रहा हूं यह इंपर्टेन लगा रहे ना क्यूंकि इस क्यूशन में तोड़ा बहुत वह कंशुच किये हैं याद करो सेम 12 12 13 के क्यूशन है सेम क्यूशन होई पर इसमें तोड़ा लोजिक है क्यूशन ज्यान देखता है एक सहर की व्यास्ट समस्टी में 40-35 पुरूस है और 30-35 महिलाए विवाहीत है कि माल लोगी ज्यान समझना कि अपने को अभी इनको दो दो चीज लेके चलना है ठीक अब देखते हैं इसको कैसे क्या लेंगे आगे देखते हैं विवाहीत वैस्क समझ्टी का परतिसत क्या है यदि कोई पूरूस एक से अधिक मेला से विवाहीत नहीं करता और कोई मेला अब देखो द्यान से समझना कैसे आएगा क्यों से बहुत अच्छा क्यों सब्सक्राइब यह पैसे समझ्टी में यह है जिसमें 40-35 जो है मेल ठीक ध्यान से समझना अब फिमेल ऑटोमेटिक कितना होगी शाठ परस्टेंटेज मेल फिमेल हो गई ठीक है अब देखो देखन अब यह बोले तीस पर्तीसष् Ayla intelligent है तीस पर्तीस जो है महिलाई जो है वीवाहित है अब यह साट प्रसंटेज करों एक और साट का सब्सक्राइब व्यूए जिसमें तीसभाइव सबागेक अब आगे क्या है विवाहित वेस्क करस्टी समस्टी का प्र्तीस क्या है कि सब्वायक से बात है जो और एक से आधी को भी नहीं है तो अगर आपन उस तरीख से भी निकालेंगे ठारा ठारा बट्टा अगर इसको अपन करें कितना टोटल परफ़न कितना सो है तो उससे नहीं निकलेंगा ठीक है कि महले गलतिया पुन यह करें यह अलग आएगा यह अलग आएगा यह तो सत्तर पर्संटेज में लाएक अनमेरिड थीक यह अनमेरिड वह में आगई क्योंकि आपने यह नहीं बोला कि इसी में से यह अलग भी हो सकती है ठीक है अब दान देख रहे हैं चलो ठीक है अब कि अब बोले वीवहाइथ वेस्ट समस्टी का पर्तिशत क्या है इस वीवहाइथ का जो समस्टी पर्तिशत कितना है तो यह देखो कि तो रुख जो रुख जो 200 ज्यान से समझना ठीक है देख तो है कि अपने दो सो सो भी लेके चले या दो अलगरा लेके चले देख सो में से सो है 40% जो मेल है वी वाइट है और 60% जो भी है फिमेल है कुछ भी हो सकते उसके पता नहीं अरी एक 100 है और जिनके बारे में अपने अब हम देख तीस जो है मैलाई जो है वी वाइट है तो सबस्टा जो है सत्ता परस्टेश ऑट्यमेटिक अन्मेरिट रहेगी यहां पर इतना आपने को इनपॉम में से जो दिया उसकी तैस आपने यह निकाल चकते ठीक है अब आगे देखो टोटल होगे कितने 200 200 में से सो का मलग कि टीस जो है विवाइट है ठीक है और टोटल का ना यह टोटल में से यह जो है विवाइट है आगे विवाइट को और की तौटल में से नकाल आपने विवाइट समस्टी का पर्तिशत क्या है वीभाइद वे समस्ट्री का पर्टिशत क्या है कि रुप जाए एक मनेट सचालीश कैस्या थी सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब कि एक सब्सक्राइब रुप जाओ एक मिनिट समाज में फिर बारा हो था देख यही गलती होते है यही गलती लेंग्वेज में फिर बारा होता रहा यूप से क्यूशन बहुत थ्यान से समझना गल्दी कहां हो रही है अपने हैं एक सहर की वेस्ट समस्टी में यह अलग चीज है समाजना में 40% प्रूस और और लगा है ओ तीस माईलाय विवाइध है कि समझ में आया कि अरे कुछ समझ में आया है कि अपने कापन गलती क्या कर रहे थे यह अलग ले रहे थे ना चाली परेंट पुरूस है नहीं साथ समझ्टी में नहीं माल लोग एक सेयर की वेश समझ्टी है जितनी जन्संग कि उसमें कि 40 परूस और 30 पर्संटेज महिलाई विवाहित है समझ में आया तो 40 जो मैं है वो भी मेरीड है ठीक है और 30 जो है वो जो फिमेल है वो भी मेरीड है यह अलग अलग डाटा है और आपन क्या ले रहेते इनको वैसे लेके चलने नहीं इनको एक साथ पढ़ो 40% पुरुष और 30% महिलाई विवाहित है अब जहां से समझे चालिस का 40-30% विवाहित है अरे नहीं जो पिर मालों यहां कुछ भी था जैसे सर्माल लिया जाए कि एक वैस के समस्टे में हमारे पास 100 विवाहित है उसमें से 40 पुरुष और 30% महिला है और यहीं सबसे में इंपोर्टेंट तो याद को इसमें डाइग्राम वाला डिमार्ट लगेगा सुनों यह मेल है यह अपने को दिया है यह कि आप चाली पर इसके लिए स्टेट्मेंट क्या बोलो वठागा इसके लिए स्टेट्मेंट कि आप लिखो गया कि यह तो आगया यह गोला गया जो चाली पर संटेज मेल जो विवाहित हैं और यह तीस इसके लिए तो यहां पर यह होगा तो देखो जहां समझना अब मालों कि मैं ऐसा ले रहा हूं जहां समझना सब्सक्राइब मन्यूंत नहीं प्रकुनि सब्सक्राइब मुझे लेना पड़े सोगने सब्सक्राइब विवाईत na तो यह टोटल कितना हुआ 200 का 270 परसेंटेज हुआ ना सप्तर इंटू निकालो यह यह विए यहां पर यहां पर यह नहीं ले सकते दोनों बोली देता और रहा तो इसको लो आप अलगर एग रही में से लो इसको लो 300 300 300 और इसको लेव 400 300 को 40% निकालो कितना आजागा 120 और 30 का 400 को 30% निकालो तब एक 120 अब देखो 240 आया 240 कितने में से 700 में से विवाइत है अब इसका निकालो जीरो जीरो कड़िया साथ का भाग दो सात्या 21 कितना बचा तीन साथ चोग ठाइस कितना बचा दो दो बटा साथ तो आपने को गलती जो अपने यहां करें यह 100% आप नहीं ले सकते हैं फिर फिर क्या मतलब हो जाएगा अब यहां पर यही तोड़ा सोचने वाली बात है अगर देखो यहां पर सो ले ले यहां पर दोसे ले ले तब भी आंसर आ जाएगा देखो रूखो एक में पहले जो कर चुके वहीं क्योंशन है ठीक है यह देखो मालो कि मैं सो कुरुष माना उसमें 40% विवाइत है ठीक ह अब देखो यह में मालो 200 है महिलाए 200 लिया मैंने ठीक है और 200 का मालो यह कि तोड़ा ट्रेक्शन में वेल्यू नहीं आई इसलिए अपने ऐसा कि अपने ठीक है 200 का अगर मालो 30% महिलाए विवाइत है कितने मैं से 300 मैं से इससे कटो गए तो कितना आगया इससे तलग आ रहा है इसे तो 33 सही एक बटा तीन आ रहा है तो सोच अपने को नहीं वो रेशियो एसा ही लेना पड़ेगा अपने को पुस्तो लोजिक है इसक्विशन में तो यह से देवा आंसर चेंज हो गया ना इसे तो आंसर चेंज हो रहा है तो यह पर इंगली से पड़ो इन्हें एडल्ट पॉपुलेशन ओप सीटी ठीक है यहां पर डेस्ट लगा दिया है एडल्ट पॉपुलेशन ओप सीटी चालीग प्रतिश्ट मैन एंड वुमेन और मेरीड ठीक है कि वाट इस दिपर्शंटेज ओप मेरीड एडल्ट पॉपुलेशन इफ नो मेन मेरीज मॉर देन वन मेन और मेरीज मॉर देन वन मेन एंड देर नो वीड़ो एंड वीड़ो और कोई भी वह नहीं है ठीक है अब जहां से समझे इसका मतलब यह तो 27 बात है एडल्ट पॉप वह तो नहीं लेगे हैं यह चाहिए रखना यहां पर कुछ भी पॉसिबिलिटी बन सकती है यहां पर कुछ भी ले सकते हैं पर तो बात यह नहीं कि वही है कि अब देखो यह 40 परसंटे मैं एंड 30 परसंटेज आएगा बोले फिर आगे 30 परसंटेज आएगा उसके बाद जो है ना मेल और फिम जैसे की फिमेल का यह 30 परसंट तो अब मेल किस कितने मेल से साधी हुआ है फिमेल का वो तो निकालना परेगा ना तो उसके लिए 30 पर फोटी कीजिएगा ना गुनी 100 पिर उसे क्या होगा तो इसे क्या होगा तो आप सरी में जैसे की इसमें मुझे आडिया लगये अभी तो वह नहीं है तुम बतारें खोड़ो अपने द्यान समझ नहीं तो ना इसमें मैं फिर बता रहा हूं यह वेड़ी इसलिए बहुत अच्छा क्यों इसमें लगेगा आपका वेंड डाइग ड़ से प्लगये देखो कैसे जहां समझना 40% मेल है िव्यक्त टोटल पॉपलेशन का अब इध्यात यह कि इसलिए प्लाइल है तो इसके बाहर यह क्या होंगे एनमियरीड होंगे समझ मैं यह क्या है अनमेरीड है ठीक है अब ध्यान से समझना अब देखो और इसमें एक और चीज सत्तर हो रहा है सत्तर मतलब है सब्सक्राइश कहँ नहीं कर रहा अगर दस परसंटे मोगी कितने का दस का डिफ्रेंस ईसमें और इसका दस जो डिफ्रेंस है हुआ है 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 मुझ है है हो चैनल फेसंटेज ए ठीक प्रसंटेज है ठीक है कुछ जो होंगे गडूसे से भा फाइत होंगे तो ये पितना होना चाहिए था कि अर्ये कुछ है किये यह कोई वीडियो मेरी जिनी आहां या पिर इसे को अपने तो यह सो मानोगे तू तो इनकी जो वेलू लेंगे आपन जो इन से मानेंगे आपन उसमें भी 10 परसंटेज कहीं अंतर होना चाहिए तब जाके आपन जो है वो कर पाएंगे तो जिसे मालों 300 ले रहे थे आपन ये 400 ले रहे थे आप यह जो दोनों है ना दोनों का इसमें ठाटी की सीधियर तो थटी में एक तो साधी हो आइना 10 किमिल ना बच जाते हैं अवह ठीक है फिर उसके बाद क्या करोगे कि उसके बाद जैसे कि इसका हो जाएगा पर उपर दस परसेंट नहीं किया इधर जो हो जाएगा ना ठीक है फिर आगे तो उसके बाद सभी को एड करेंगे तो फिर आगे पता नहीं कि इसे लिए बोला थे अच्छा क्यों से को बात है तो ठीक है अब आकरे में देखेंगे इसको छोड़ा मैं बता दूंगा इसका जितना परसेंटेज में रेशो दिया है ना इसके आप और सोच के कर सकते हैं अगर जो आंसर दिया है उतना है तो बताओ-बताओ कैसे आरे तीन सो चार्ट वाला देशो आँ वह तो वही वह तरीका तो मैं ने बताई दिया पर नहीं मैं चारों की तोड़ा के अच्छे से निकले इसे ने वह तो है उसके अलावा हुई अगर कोई अधर ले रहा है ना तो आंसर चेंज हो रहा है वह तो है पार वह आखिर में क करेंगे इसको अभी तो मैं बढ़ते हैं आगे करो मैं बता दूंगा है किया हो गया है अच्छारी दूसे अगर कर दो को एक माने टेक्माने टूकर अगर कर दो कि अगर दो कि अगर करना है जैसे की बीस और एकिस को तीन दिन में किजिएगा इसे बहुत लंबा क्लास हो जाते हैं कि इन घंटे नहीं बैट पार हो तुम लोग चलो ठीक यह कुछ तो देखो जान से समझना है अब आगे देखो तो विवाइट महिलाओं की संक्या जो है मेल की बबारी समय से महिलाओं की संक्या किस से साधी होगी फिमेल से अगे न यह अपने पता लगें फिमेल है जिनके साथी हुई है तिस मेल से ठीक है यह पता लगे विवाइद पुरुश्यों कि शंक्या बराबर यह इतने आ गई अब देखो कुल व्यश्य कुरुश कितने हैं अपने पास कुल व्यश्य क कितने 40 का द्यान से समझे न 40 का 50 40 परसेंटेज का मान ठीक है अब य यह तो यह चाहिए सो परसंटेज सो मेल कितने है टोटल तो मेल यहां से आजाएगा चार काटों 25 पिछेत्तर तो यह पिछेत्तर मेल आये और मुमेन का पुने मानी लिया था सो थी अब यहां से देखना तो अब देखो पिछेत्तर का कितने विवायत है 30 तो मेल है और 30 कितने है फिमेल तो टोटल कितने होगे 60 इंटू 100 काट लो अब इसको करो इसको करो कितना आ जाएगे देखो 25 का करो 25 का सो इधा देखो इभीं पेस्टाष्ट इंटली से अधिया अग्यों से सब्स्राइनॕ आप फिर गलति होगा है दो सबस्ट सब्सक्री काुपाइगा यह अब इहां यह गलतिए अब देखो यह साथ है उपर अधिएगे नहीं हो पूजा सही तो बता रहे तो आगे पोच नहीं पा रहे थी अब बता है कहा है अभी जागे तो में और में और में और में का रेशियो निकालना था सर्देश्ट पहले मैं 40 पर 30 पर 30 और जब रेशियो निकालते है तो मैं और में पलेट जाता है तो यह रेशियो 30 धिशियो 30 अर्य कि और में का रेशियो 30 और 14 हो जाएगा अब सीधा निकाल लीजिए कि मैन 40 45 जो है वह भायरा कि तरह 15 partie 6 ine बारा नेंगे दिस खार 40 कि रोके 14 और दोनों को जोड़ के चो विस तो वा क्योंस कितना कितना है सब्सक्राइब यहां दोनों जोड़ने पिक इतना रहा चोविस थे चोविस पटा सथर गुना सौ ने आप इसके आगे बताओ ना चार अपाथ निन पर फिर अब क्या करोगे अधिर मैंन का निकालना है सर कि 40 40 इंटू 30 गुना सौ 30 बटा सौ 30 बटा सौ क्या हुआ यहां बारा ठीक है और उसके बाद फिर 30 का 40 30 गुना 40 बटा सौ इमें का निकला और आप निकालिए वोमेन का 30 गुना 40 बटा सौ यह से क्यों ले रहे हो तुम 40 यह से कैसे ले सकते हैं एक टेकेंड वो बताया नजर कि मैंने रेसियों निकाला तो रेसियों में पल जाएंगे सब्सक्राइब तुमां से निकाले निकाला है अ थार वाने वाले हैं कि अ इच्छल अधर कर वाले हैं कि हाना तब निकाल पर प्रतेशन कि फूर वाले हैं कि अ इसका सुनो इदर वो ही है कि तुम लोग पिर उसमें गड़वड़ी होगी ना बात यह है तो यहां से कुछन करेंगे कल तो तो यहां से कुछन करेंगे कल पर दोजार इकीज के लिएक से लेकर 40 तकी करेंगे तो तभी सेट होगा मामला है चालिस चालिस करती है कि दोजार एक हाँ चाली चाली क्यूशन करके करेंगे सुबे में सुबे में करा तकते हैं तो करा दीजिए अच्छा नहीं है चलो ठीक है पर सो जाओ सब लोग जाते हैं आज पता है बहुत अच्छा